कंप्यूटर में काम सभी कर लेते हैं, लेकिन अपना काम अट्रैक्टिव वे से प्रेजेंट करना जिसे आता है वही कंप्यूटर में एक्सपर्ट कहलाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर अपना काम अच्छी तरह से प्रेजेंट करना है तो आपको आना चाहिए PowerPoint. अगर आपकी कोई क्लाइंट मीटिंग है, आपको कोई सेमिनार देना है या आपका कॉलेज में कोई प्रोजेक्ट सबमिट करना है, तो वो प्रोजेक्ट सबमिट करने के लिए आपको ज़रूरी है PowerPoint का नॉलेज। और PowerPoint अगर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो तो किसी एक ही tutorial में PowerPoint की सारी डिटेल मिलने के चांसेस बहुत कम है। इसीलिए मैंने सोचा कि यार नहीं, जो भी PowerPoint सीखना चाहता है उसे एक ही tutorial में PowerPoint डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ मैं बताऊँ और ये Video मैं बनाऊं। तो ये Video आपके लिए दोस्तों, जिसमें मैं PowerPoint के अंदर एनिमेशंस इजीली कैसे अप्लाई करना है, ट्रांजिशंस कैसे अप्लाई करना है, अलग-अलग स्लाइड शो होते हैं या स्लाइड इफेक्ट होते हैं वो कैसे अप्लाई करने रहते हैं, और साथ ही में एक अमेजिंग PowerPoint presentation बनाने के आइडियाज मैं आपके साथ इस tutorial में शेयर करने वाला हूं। इस tutorial को, इस Video को आई I mean mean, आपको पूरा देखना होगा, तभी आप बनेंगे अपने ऑफिस के सुपरमैन। तो ये अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो तो आपका प्रोजेक्ट बनेगा इफेक्टिव और आपको मिलेंगे आउट ऑफ मार्क आपके टीचर से, देने ही पड़ेंगे टीचर्स को, क्योंकि आपका presentation उतना बेस्ट रहेगा। बिना समय गवाए हुए शुरू करते हैं आज के ये PowerPoint tutorial को, जिसमें रहेगा PowerPoint का ए टू जेड ऑप्शंस। मैं Satish, learn more चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन Video में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कीजिए, ताकि हमारे Video की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बने। चलिए आप बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। तो इस PowerPoint tutorial को मैंने इतना पावरफुल बनाया है कि इसके अंदर बस मैंने टैब की इंफॉर्मेशन नहीं दी है, उसे कैसे अप्लाई करना है, अपनी आइडिया लगाकर उस presentation को किस तरह से attractive बनाना है, ये सारी चीज़ें मैंने बताई है। तो इस tutorial में मैंने थोड़ा सा फन वैसे भी प्रेजेंट करने की कोशिश की है ताकि आप बोर ना हो, क्योंकि हमारे चैनल का स्लोगन ही है नहीं करूंगा मैं बोर, ये है Learn More, राइट। तो PowerPoint tutorial को आप जब देखेंगे तो मैं चाहूँगा कि इसकी प्रैक्टिस भी आप करें और इसके लिए डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा PowerPoint presentation की, जो presentation मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ उसके ऊपर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही में मैं आपको बताऊं कि अगर आप कंप्यूटर कोर्सेज सीरियली सीखना चाहते हो तो मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है रियल tutorial, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके ऊपर सीरीज वाइज कोर्स मिलेंगे आपको। टैली tutorial मैंने स्टार्ट किया, साथ ही में फोटोशॉप की भी सीरीज मैंने स्टार्ट की, उसके ऊपर कोरल ड्रॉ, ऑटोकैड, ऐसे बहुत सारी सीरीज आएगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो कंप्यूटर कोर्सेज सीखने के लिए तो रियल tutorial चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा दोस्तों। तो अब बढ़ते हैं हमारे PowerPoint के टॉपिक की ओर। चलिए कंप्यूटर पे चलते हैं। तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में कहा कि PowerPoint हम शुरुआत से सीखने वाले हैं, तो चलिए PowerPoint की शुरुआत यहाँ पे करते हैं। और उसके लिए हमें PowerPoint कैसे शुरू करना है अपने कंप्यूटर के ऊपर, अपने लैपटॉप के ऊपर, वो देखने के लिए यहाँ पे देखिए मैं विन की और आप प्रेस करूंगा, यानी स्टार्ट बटन और आर, जो कि मैंने यहाँ पे प्रेस कर दिया। और वैसे ही मेरे सामने एक रन कमांड डायलॉग बॉक्स आ रहा है, जिसके अंदर मैं लिखूंगा पावर पी एन टी, जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है power P N T run command मैंने टाइप कर दिया है। PowerPoint का run command power P N T है।
जी हाँ, एक्सेल का रन कमांड तो एक्सेल है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का विन वर्ड है, वैसे PowerPoint का पावर पी एन टी है, PowerPoint पूरा नहीं लिखना है। और जैसे रन कमांड में आप पावर पी एन टी लिखोगे, एंटर करोगे, आपके सामने PowerPoint शुरू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे PowerPoint की स्क्रीन आ चुकी है। जो मैं PowerPoint यूज़ कर रहा हूँ वो कौन सा वर्जन का है ये आप बिल्कुल ना ध्यान दें, क्योंकि आप ये जो ट्रिक्स या टिप्स मैं बताने वाला हूँ सभी वर्जन में चलने वाली है। जी हाँ, आपके पास 2007 है, 2010 है, 2013 है PowerPoint का, या 2016, 19 है, कौन सा भी PowerPoint है। बस आपको मैं ये बताऊं कि जो ऑप्शंस मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ ये सारे PowerPoint में लगभग सिमिलर है। कुछ चीज़ें नई हैं, जहाँ जहाँ पे कुछ नई चीज़ें आई हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि ये नए PowerPoint में आपको देखने मिल रहा है, पुराने PowerPoint में आपको नहीं मिल सकता है। तो यहाँ पे PowerPoint की विंडो आपके सामने आ चुकी है और लेफ्ट साइड में आपको मिल रहा है यहाँ पे रिसेंट डॉक्यूमेंट्स। जी हाँ, मतलब आई मीन टू से ये रिसेंट presentation है, डॉक्यूमेंट्स नहीं है। यहाँ पे जो दिखाई दे रहे हैं लेफ्ट साइड में ये विंडो के अंदर ये PowerPoint में मैंने पहले से बनाए हुए प्रेजेंटेशंस आ रहे हैं। एक्सेल फाइल को हम वर्कबुक या वर्कशीट फाइल बोलते हैं, PowerPoint फाइल को हम presentation बोलेंगे और वर्ड फाइल को तो हम डॉक्यूमेंट बोलते हैं, ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों। अच्छा, PowerPoint की फाइल जब हम सेव करेंगे तो उसका नेटिव फॉर्मेट एक्सटेंशन जो होता है डॉट पी पी टी एक्स होता है। जी हाँ, डॉट पी पी टी एक्स, ये याद रखना है। नेटिव फॉर्मेट एक्सटेंशन यानी कि PowerPoint की फाइल जब कभी सेव करेंगे हम तो पी पी टी एक्स फॉर्मेट में हम सेव करते हैं। इसके अलावा आप PowerPoint की फाइल पी पी एस में भी सेव करते हैं। ये क्या होता है आगे हम देखने वाले हैं। फिलहाल तो मैं आपको बता रहा हूँ कि रिसेंट डॉक्यूमेंट के बाद राइट साइड में आपके पास जो विंडो आ रहा है यहाँ पे बहुत सारे रेडीमेड PowerPoint के टेम्पलेट आपको मिल रहे हैं। इसमें से आप कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं या आप ब्लैंक presentation चाहते हैं तो ब्लैंक presentation यानी कि यहाँ पे कोई टेम्पलेट नहीं आएगा। इसके अलावा ऊपर आपको बहुत सारे themes, education, charts, diagram, business, infographics ऐसे आपको डिफरेंट presentation मिल रहे हैं। आप जिस पे भी क्लिक करोगे, सपोज मैंने एजुकेशन पे क्लिक किया तो एजुकेशन के thousands of templates online search होके आपके सामने यहाँ पे दिखाई देंगे, जो कि यहाँ पे लोड हो गए। आपको दिख रहा है एजुकेशन के बहुत सारे टेम्पलेट, इसमें से आप रेडीमेड टेम्पलेट्स ले सकते हैं। ये माइक्रोसॉफ्ट ने आपको ये जो डिज़ाइंस दी है फ्री है, बस आपको ये डिज़ाइंस उठानी है, आपके कंटेंट्स डालने हैं और प्रेजेंट करना है, अपने बॉस को इंप्रेस करना है और अपने कलीग को, और आगे बताने की ज़रूरत नहीं किसको इंप्रेस करना है। आपके ऑफिस में जो लड़की है उनको तो आप इंप्रेस ज़रूर करना चाहोगे ऐसे अमेजिंग presentation बना के। लेकिन फिलहाल मैं आपको बताऊं कि हमें ये सब रेडीमेड नहीं उठाना है। हम यहाँ पे होम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम ब्लैंक presentation लेंगे। जी हाँ, मुझे आपको PowerPoint एकदम basic, एकदम ज़ीरो से मैंने बोला है ना, तो एकदम ज़ीरो से पढ़ाना है, इसलिए मैंने ब्लैंक presentation लिया है। क्या होता है ब्लैंक presentation लेने के बाद? आपके सामने यहाँ पे एक आ जाती है स्लाइड। ये है स्लाइड दोस्तों, और PowerPoint के अंदर पेजेस नहीं होते, स्लाइड होते हैं। जी हाँ, याद रखिए कि PowerPoint के अंदर हम पेजेस नहीं लेते हैं, स्लाइड्स हम लेते हैं। यहाँ पे आपको स्लाइड नंबर वन दिखाई दे रहा है, उसका थंबनेल व्यू है और ये स्लाइड का वर्किंग लेआउट है। यहाँ पे हम काम करेंगे स्लाइड के ऊपर। वर्ड फाइल के अंदर रहते थे पेजेस, एक्सेल फाइल के अंदर रहते थे शीट्स, और PowerPoint में रहते हैं स्लाइड्स दोस्तों। जी हाँ, याद रखिए कि PowerPoint के अंदर जो पेजेस होते हैं, पेजेस नहीं बोलेंगे हम इसे, स्लाइड्स ही बोलेंगे।
तो यहाँ पे स्लाइड वन आ गया। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे आपको वैसे ही टैब दिखाई दे रहा है, जैसे कि वर्ड एक्सेल में रहता है होम, इंसर्ट, और उस टैब का यहाँ पे रिबन भी आ रहा है। तो प्रेजेंटेशन अलग अलग तरीके से रन करने के लिए यहाँ पे कुछ नए टैब आपको मिलेंगे। ट्रांजिशन, animation, स्लाइड शो, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है। ट्रांजिशन है, animation tab है, स्लाइड शो टैब है। ये कुछ नए टैब है आपके लिए PowerPoint को एक इफेक्टिव presentation में कन्वर्ट करने के लिए। आपकी PowerPoint स्लाइड्स को एक इफेक्टिव presentation में, एनिमेटेड presentation में कन्वर्ट करने के लिए इन टैब का बहुत बड़ा रोल है। तो इनको तो हमें डिटेल में सीखना ही है, समझना है डिटेल में कैसे करना है। लेकिन सबसे पहले तो हम होम टैब में जाएंगे और यहाँ पे ये जो स्लाइड मैंने लिए, इसके अलावा मुझे और स्लाइड चाहिए कंटेंट टाइप करने के लिए, तो कहाँ से ले ये देखना है हमें। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है न्यू स्लाइड, ज़रा मैं इसे जूम करके बता देता हूँ। ये दिखाई दे रहा है आपको न्यू स्लाइड, लेकिन ये न्यू स्लाइड में यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, दो बटन है इसमें, दो बटन। जी हाँ, यहाँ पे एक ऊपर बटन दिख रहा है, नीचे एक बटन दिख रहा है। न्यू स्लाइड के अंदर आपको दो बटन मिलेंगे। अब ये दो बटन क्या है, न्यू स्लाइड के जो नीचे वाला बटन यानी न्यू स्लाइड का ये ड्रॉप डाउन एरो क्लिक करेंगे हम, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ स्लाइड के अलग अलग ऑफिस थीम आएंगे जिसमें से आप स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं। इसे लेआउट भी बोलते हैं हम लोग, अलग अलग लेआउट है ये स्लाइड के। या फिर अगर आप डायरेक्टली ऊपर क्लिक करते हो तो ये जो स्लाइड है इसके बाद आने वाली स्लाइड ये है टाइटल स्लाइड और सब टाइटल, और इसके बाद टाइटल एंड टेक्स्ट की स्लाइड आती है। चलिए देखते हैं, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, कंट्रोल एम इसकी शॉर्टकट की है, मैं इसे क्लिक करूँगा या कंट्रोल एम बटन प्रेस करूँगा तो भी मुझे ऐसी स्लाइड मिलेगी। तो नई स्लाइड मैंने इंसर्ट की है। पहली स्लाइड मेरी टाइटल एंड सब टाइटल की रहेगी, दूसरी स्लाइड मेरी टाइटल एंड टेक्स्ट की रहेगी, क्योंकि पहली स्लाइड में हम अपने बिजनेस का टाइटल देंगे। मैं आपको बताऊंगा PowerPoint में presentation कैसे banana है, लेकिन फिलहाल तो आपको मैंने बताया कि स्लाइड कैसे इंसर्ट करते हैं। अच्छा, अब अगर आप क्या होता, मैं यहाँ पे सेकेंड नंबर स्लाइड पे कर्सर रखता हूँ और न्यू स्लाइड के एरो पे क्लिक करता हूँ, तो ऐसा अगर मैं करता, यहाँ से कोई स्लाइड लेता टाइटल ओनली वाला, ये लेआउट मैं सिलेक्ट करता हूँ, तो क्या होता है, आपको नेक्स्ट स्लाइड जो मिलेगी वही लेआउट की मिलेगी, उसमें बस टाइटल ही मिलेगा। यहाँ पे न्यू स्लाइड में ये जो ऑप्शन है इसमें अलग अलग लेआउट की स्लाइड है। जैसे आपको कोई कंपेयर करना है कोई दो प्रोडक्ट को, तो आप टू कंटेंट वाली स्लाइड ले सकते हैं। न्यू स्लाइड में क्लिक करके आप कंपैरिजन वाला भी ले सकते हैं। वैसे कंपैरिजन वाला भी यहाँ पे ऑप्शन है। इसके अंदर आपको कुछ यहाँ पे ग्राफिक इंसर्ट करने के लिए भी डायरेक्ट ऑप्शंस दिए गए हैं। इसके अलावा न्यू स्लाइड में यहाँ पे देखिए ब्लैंक भी आप ले सकते हैं। ब्लैंक यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, कोई लेआउट मतलब कोई टेक्स्ट टाइप करने के लिए नहीं, कोई इमेज लेने के लिए नहीं। तो ऐसे मैंने लगभग छः स्लाइड यहाँ पे इंसर्ट कर दिए। दिखाई दे रहा है आपको अलग अलग स्लाइड कैसे इंसर्ट करना है। अच्छा, ये स्लाइड नहीं चाहिए तो सिंपल है, इस स्लाइड के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको डिलीट ऑप्शन आ रहा है, या डायरेक्टली सिंगल सिलेक्ट रखिए। ये स्लाइड सिलेक्ट होने के बाद कैसे दिखती है, ये जो थंबनेल व्यू है ना उसमें आपको दिख रहा है। जो स्लाइड सिलेक्ट है उसका व्यू देखिए कैसा आ रहा है ना, उसको बॉर्डर आ रहा है। तो यहाँ पे एक इसे बॉर्डर दिखाई दे रहा है आपको, सिलेक्शन में अलग तरीके से हाईलाइट हो रहा है वो, और उसे सिलेक्ट करके आप डायरेक्टली डिलीट बटन प्रेस करेंगे ना कीबोर्ड से तो भी ये डिलीट होगा। देखो अभी मेरे पास पाँच ही स्लाइड है। अब मुझे एक और स्लाइड बढ़ानी है और वो कहाँ पे चाहिए, एक के नीचे चाहिए, तो एक नंबर स्लाइड सिलेक्ट करो, यहाँ पे न्यू स्लाइड में जाओ और कौन सी स्लाइड चाहिए, चलिए मैं कंटेंट विथ कैप्शन वाला दे देता हूँ, तो यहाँ पे वो स्लाइड ऐड होगी।
जिस स्लाइड को आपने सिलेक्ट किया है और फिर उसके बाद आप जहाँ से यहाँ से स्लाइड जो भी लेआउट का इंसर्ट करते हो वो स्लाइड उसी स्लाइड के नीचे आती है जिसको आपने सिलेक्ट किया है। तो ये बात ध्यान में रखनी कि अगर आपको बॉटम में स्लाइड इंसर्ट करनी है तो बॉटम की स्लाइड को सिलेक्ट करो, मतलब लास्ट स्लाइड को सिलेक्ट करो। और अगर आपको यहाँ पे टॉप में स्लाइड इंसर्ट करनी है एक नंबर के आगे भी ऊपर, तो ऊपर कर्सर रखिए। देखिए यहाँ पे मैंने कर्सर रखा है, ज़रा यहाँ पे नोटिस कीजिए कर्सर आ गया है। वहाँ पे एक छोटी सी लाइन आपको दिखाई दे रही है जहाँ पे हमारा कर्सर है। लुक एट देयर केयरफुली, है ना। ये लाइन से पता चल रहा है कि हमारी स्लाइड अभी जो इंसर्ट होगी ना यहाँ से, वो ऊपर इंसर्ट होगी। चलिए इसे टाइटल ओनली वाला इंसर्ट करना है मुझे। ऊपर एक स्लाइड आ गई, दो नंबर पर गई है टाइटल एंड सब टाइटल स्लाइड। तो सबसे पहले तो इसे इंसर्ट करना समझिए कि किसमें इंसर्ट करना है। ये गैप में इंसर्ट करना है तो आप ऐसा गैप में भी कर्सर रख सकते हैं। बीच में यहाँ पे क्लिक करके उसके गैप में स्लाइड आप इंसर्ट कर सकते हैं। एंड में चाहिए तो एंड में कर्सर रखिए, जो स्लाइड नहीं चाहिए उसके ऊपर क्लिक, आप राइट क्लिक करके भी उसे डिलीट कर सकते हैं, राइट क्लिक डिलीट, या कीबोर्ड से डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं, राइट। तो ये बात याद रखना है, ये छोटी छोटी चीज़ें जो स्लाइड कैसे इंसर्ट करते हैं, लेकिन ये पहले जो बिगिनर्स है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनको ये पता रहना चाहिए कि स्लाइड हम कहाँ पे और कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। अच्छा, ये थंबनेल व्यू बहुत काम का है, मैं बताता हूँ। इसमें जब राइट क्लिक करोगे ना, यहाँ पे और भी ऑप्शन आपको मिलते हैं। डिलीट स्लाइड के अलावा यहाँ से भी आप स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं और यहाँ से डुप्लीकेट स्लाइड भी आती है। लेकिन ये जो मैं न्यू स्लाइड इंसर्ट करूँगा ये कौन सी आएगी? अगर मैं यहाँ से न्यू स्लाइड इंसर्ट करता हूँ तो यहाँ पे अगर टाइटल स्लाइड है तो उसके नीचे आएगी टाइटल एंड कंटेंट वाली स्लाइड। टाइटल स्लाइड को सिलेक्ट करके आप न्यू स्लाइड इंसर्ट करते हो तो टाइटल एंड कंटेंट वाली आती है। देखिए टाइटल एंड टेक्स्ट वाली आ रही है। अगर मैं इस स्लाइड को ज़रा ध्यान से देखिए, ये वाली स्लाइड को सिलेक्ट करो, ये टाइटल वाली स्लाइड है, इससे सिलेक्ट करके राइट क्लिक में न्यू स्लाइड कर रहा हूँ तो इसके नीचे कौन सी स्लाइड आ रही है, वही आ रही है टाइटल वाली स्लाइड। याद रखिए ये छोटी छोटी चीज़ें। देखिए मैंने पहली स्लाइड कौन सी सिलेक्ट की थी, ये वाली टाइटल एंड सब टाइटल, इसे सिलेक्ट करके मैंने राइट क्लिक किया और न्यू स्लाइड किया तो उसके नीचे जो स्लाइड आ रही है वो होती है टाइटल एंड टेक्स्ट वाली, टाइटल एंड टेक्स्ट वाली। और अगर आप वही कोई अलग डिज़ाइन का स्लाइड सिलेक्ट करते हो, ये देखो टाइटल है और ये कंपैरिजन वाला स्लाइड ही है, अगर मैं इसे सिलेक्ट करके राइट क्लिक करता हूँ, न्यू स्लाइड करता हूँ तो उसके नीचे वही स्लाइड आ जाता है, रिपीट। समझ में आपको? वैसे भी आप इसे राइट क्लिक करके डुप्लीकेट भी कर सकते हैं, डुप्लीकेट भी ऑप्शन दिया है, लेकिन न्यू स्लाइड की कमाल की चीज़ है, न्यू स्लाइड ऑटोमेटिक ट्रैक करता है कि आपके ऊपर की स्लाइड कौन सी है, उसके हिसाब से वो नीचे की स्लाइड लेता है। बस अगर वो टाइटल है तो टाइटल के नीचे डबल टाइटल नहीं आएगा, मतलब ये वाली स्लाइड है, टाइटल कहाँ पे गया, हाँ ये रहा टाइटल एंड सब टाइटल वाली स्लाइड है, तो उसके नीचे टाइटल एंड सब टाइटल नहीं आएगी, टाइटल एंड टेक्स्ट की ही आएगी। ओके, ये छोटी मोटी चीज़ें हैं जो आपको पता रहनी चाहिए पहले से। PowerPoint के अंदर अगर आपको एक्सपर्ट बनना है और एक्सपर्ट प्रेजेंटेशन बनाना है जो कि लोग उससे देखकर वाह भाई वाह क्या प्रेजेंटेशन बनाया है ऐसा कहे, उनके मुंह से ऐसा निकले, ऑटोमेटिक निकलेगा, लेकिन उसके लिए आपको ये छोटी छोटी चीज़ें पता रहनी चाहिए। अच्छा, डिलीट मैंने बताया, डिलीट स्लाइड क्या होता है, डुप्लीकेट, यानी कि इसी का डुप्लीकेट करना है। चलिए क्लिक कीजिए, उसी का डुप्लीकेट आ रहा है। आपने कंटेंट टाइप करने के बाद डुप्लीकेट करना है आपको, तभी भी आप कर सकते हैं। डुप्लीकेट काफ़ी यूज़ होता है जब आपने एक स्लाइड पर जो एनिमेशन या जो भी इफेक्ट अप्लाई किए वो दूसरे स्लाइड पे आनी चाहिए नेक्स्ट, तो इसके लिए आप डुप्लीकेट कर सकते हैं वहाँ पे।
इंटरेस्टिंग है डुप्लीकेट भी। इसके अलावा इसमें बहुत सारे और भी ऑप्शन है, जैसे हाइड स्लाइड या लेआउट यहाँ से चेंज करना। ये सारे ऑप्शंस राइट क्लिक भी अलाउ करता है, फॉर्मेट भी करने के लिए अलाउ करता है, लेकिन हम यहाँ पे अभी वो नहीं देखेंगे क्योंकि फॉर्मेट के ऑप्शंस आपको ऊपर भी मिलेंगे और फिर हम इसे राइट क्लिक करके फॉर्मेट कैसे करना है वो भी सीखेंगे। राइट क्लिक के मेन तीन ऑप्शन यहाँ पे फिलहाल याद रखिए, new slide, duplicate and delete slide, right. अच्छा, उसके अलावा अगर ये दो नंबर की स्लाइड ऊपर पे रखनी थी मुझे, ये देखिए ऊपर एक नंबर पे है ऐड टाइटल है खाली, मुझे ये वाला चाहिए टाइटल एंड सब टाइटल, तो मैं इसे क्लिक करके ऐसा ड्रैग करके ऊपर ड्रॉप कर सकता हूँ, है ना इंटरेस्टिंग। ये थंबनेल व्यू जो मैंने बोला ना आपको, ये साइड व्यू, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप ड्रैग करके एक नंबर पे इसे रखो, दो नंबर पे ऑटोमेटिक वो नेक्स्ट आ गई है। इसे नहीं चाहिए आपको तो इसे राइट क्लिक कीजिए और डिलीट कीजिए, या फिर कीबोर्ड पर डायरेक्टली डिलीट बटन प्रेस कीजिए, डिलीट होने वाला है। ओके, ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी कि ड्रैग कैसे करना है। स्लाइड को ड्रैग करके आप कहीं पे भी ऐसा रख सकते हैं, जैसे हम मोबाइल में दरअसल एप्लीकेशन को ड्रैग करके एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाते हैं, वैसे ही करना है इसे बस। ओके, तो स्लाइड के ऊपर कैसे खेलना है ये मैंने आपको बता दिया। अच्छा, आपको लगा कि यार यहाँ पे जो सेकंड स्लाइड है ना उसका टाइटल एंड टेक्स्ट वाला है, लेकिन मुझे यहाँ पे नई स्लाइड इंसर्ट नहीं करनी, इसका ही लेआउट बदलना है। तो लेआउट बदलने के लिए यहाँ पे स्लाइड सेक्शंस में होम टैब का जो स्लाइड सेक्शंस है यहाँ पे, उसमें लेआउट एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया, और उसमें आपको क्लिक करना है लेआउट में। यहाँ पे स्लाइड इंसर्ट नहीं होती है। यहाँ पे जो न्यू स्लाइड में लेआउट दे रहे थे ना, सभी के सभी यहाँ पे आ रहे हैं, जैसे कि टाइटल स्लाइड है, टाइटल एंड कंटेंट है, section header, to content, comparison, title only. मैं पढ़ूंगा नहीं आगे कि आप पढ़ लो। फिलहाल तो यहाँ पे बहुत सारे आ रहे हैं। आप कोई भी इस स्लाइड को, जो सिलेक्टेड स्लाइड है उसका लेआउट अभी चेंज होगा। देखिए मैं एग्जांपल दिखाता हूँ, टू कंटेंट मुझे करना नहीं है, लेकिन यहाँ पे टू कंटेंट में ये कन्वर्ट हो चुका है। मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, undo, you know undo, everybody knows that यार। अंडू मतलब कंट्रोल जेड एक स्टेप पीछे जाएंगे, और फिर से अगर दोबारा उसे चाहिए तो पांडू, I I am sorry redo. मैंने ये एक्सेल में भी बताया आपको अंडू रीडू। अगर आपने एक्सेल के बिगिनर्स वाला Video देखा है तो आपको पता चला होगा अंडू और रीडू क्या होता है। अंडू मतलब वन स्टेप बैक, और उसके लिए कंट्रोल जेड शॉर्टकट किया, और कंट्रोल वाई मतलब रीडू यानी वन स्टेप फॉरवर्ड। तो कंट्रोल जेड कंट्रोल वाई ये आप यहाँ पे कर सकते हैं। ये शॉर्टकट कीज याद रखनी ज़रूरी है आपको। तो यहाँ पे आपको न्यू स्लाइड कैसे इंसर्ट करनी है, लेआउट कैसे चेंज करना है, ये आपको समझ में आया होगा। इन सारी चीज़ों को यहाँ पे हमने समझ लिया। तो यहाँ पे आगे रीसेट ऑप्शन दिया है, इसका क्या यूज़ होता है मैं आपको सिंपली बता देता हूँ। रीसेट ऑप्शन तो आपको लेआउट के नीचे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चलिए अगर मैं इस प्लेस होल्डर को, ये प्लेस होल्डर पे क्लिक किया मैंने और बॉर्डर पे क्लिक करके ड्रैग कर रहा हूँ, इस प्लेस होल्डर को ड्रैग करके मैंने यहाँ पे रखा है। इस प्लेस होल्डर की साइज भी मैं थोड़ी सी चेंज कर रहा हूँ, साइज और पोजीशन मैंने यहाँ पे चेंज कर दी है इस प्लेस होल्डर की। और अभी मैं क्या कर रहा हूँ, प्लेस होल्डर को रीसेट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे रीसेट बटन पे जैसे मैं क्लिक करूँगा, वाह इंटरेस्टिंग है ना। तो रीसेट बटन याद रखिए, अगर आपने प्लेस होल्डर की साइज़ कम कर दी है या फिर उसकी पोजीशन चेंज की है, रीसेट बटन से आपको डायरेक्टली वो ओरिजिनल पोजीशन पर मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे न्यू स्लाइड, लेआउट और रीसेट, ये तीनों ऑप्शन होने के बाद सेक्शन ऑप्शन है। यहाँ पे ऐड सेक्शंस पे आप क्लिक करते हो तो जितनी भी स्लाइड है उनके लिए आप यहाँ पे देख पाएंगे एक सेक्शन ऐड हो चुका है, अनटाइटल सेक्शन। आप इसमें डबल क्लिक करके एक साथ सभी स्लाइड हाइड कर सकते हैं। और ये एक सेक्शन की स्लाइड है तो इस सेक्शन को आप यहाँ से रीनेम कर सकते हैं। आप मतलब एक ही presentation में अलग अलग सेक्शंस बना सकते हैं। कुछ अभी ये नो स्लाइड है अलग, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसे रीनेम करूँगा। इस presentation को मैं यहाँ पे नाम दूंगा, मतलब इसको, इस सेक्शन को मैं नाम देता हूँ मेरा फर्स्ट PPT, ऐसा कुछ भी नाम दे दो इसे। फर्स्ट PPT मैंने नाम दिया, रीनेम। तो यहाँ पे फर्स्ट PPT है। और इस सेक्शन के बाद मैं एक और सेक्शन इंसर्ट करना चाहता हूँ। यहाँ पे कर्सर रखूँगा, सेक्शन में जाऊँगा, ऐड सेक्शन। तो यहाँ पे दूसरा सेक्शन ऐड होगा जिसके अंदर मैं अभी स्लाइड ऐड करूँगा। सपोज मैं यहाँ पे इसका भी नाम रीनेम कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने सेकेंड PPT ऐसा लिख दिया, सेकेंड सेक्शन या सेकेंड PPT आप लिख दो यहाँ पे। और यहाँ पे सेकेंड PPT के अंदर हम लोग यहाँ पे कुछ नई स्लाइड इंसर्ट करेंगे, new slide, new slide, new slide. आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे सेकेंड सेक्शन में ये यहाँ पे स्लाइड इंसर्ट हो चुकी है। तो एक ही presentation के अंदर ऐसे दो अलग अलग सेक्शन बना के उनको, मतलब स्लाइड को आप ऐसे डिवाइड कर सकते हैं। आगे चलकर इसका यूज़ पता चलेगा आपको। फिलहाल सेक्शन कैसे बनाने हैं, इसके ऊपर नाम रीनेम करना है इस सेक्शन को। तो यहाँ पे देखिए, अगर इन सेक्शन को निकालना है तो सिंपल ऑप्शन है रिमूव ऑल सेक्शन। तो मैं यहाँ पे रिमूव ऑल सेक्शन करूँगा। याद रखिए कि जब आप सेक्शन निकालते हो तो स्लाइड रिमूव नहीं होती, बस उनके सेक्शंस जो हमने तय किए वो रिमूव हो जाते हैं। तो आप यहाँ पे स्लाइड के सेक्शंस बना सकते हैं, मतलब यहाँ पे ग्रुप ऑफ स्लाइड अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। मतलब तीन स्लाइड का अलग ग्रुप, पाँच स्लाइड का अलग ग्रुप, चार स्लाइड का अलग ग्रुप, यहाँ से आप सेक्शन बना सकते हैं। सेक्शन वन का presentation, सेक्शन टू का presentation, ऐसे अलग अलग सेक्शन रहेंगे। तो ये जो इंपॉर्टेंट स्लाइड ऑप्शन है यानी स्लाइड ग्रुप्स, ये हमें समझना था और ये मैंने पहले एक्सप्लेन किया है कि स्लाइड के अंदर क्या क्या चीज़ें की जा सकती है। मैं फिलहाल ये सभी स्लाइड्स को डिलीट मार रहा हूँ। दिखाई दे रहा है आपको सभी की सभी स्लाइड्स मैंने डिलीट की। पहली टाइटल वाली स्लाइड है और जैसे मैं यहाँ से न्यू स्लाइड लूँगा, कंट्रोल एम शॉर्टकट की मैं बता देता हूँ। यहाँ पे कंट्रोल एम बटन प्रेस करेंगे, नई स्लाइड आ रही है। Control M, control M, control M, ऐसे आप कंट्रोल एम बटन प्रेस करके भी स्लाइड्स इंसर्ट कर सकते हैं। अब पहली स्लाइड पे क्लिक कीजिए। अब हम अपने कंटेंट के ऊपर ध्यान देंगे, क्योंकि यहाँ पे PowerPoint presentation बनाने के लिए आपको इमेजिनेशन और कंटेंट इन दोनों का कॉम्बिनेशन चाहिए। मतलब आपके पास कंटेंट भी चाहिए जो एडवर्टाइज आपको करनी है उसके लिए, और आपका थोड़ा सा इमेजिनेशन भी चलना चाहिए कि इस कंटेंट को मैं किस वे से लिखूं ताकि लोग अट्रैक्ट हो जाए। जैसे कि आपको पता रहेगा ना, तो जैसे कि मैं एग्जांपल बताऊँ आपको कि PowerPoint का presentation बनाते वक्त आपको थोड़ा सा इमेजिनेशन या एडवर्टाइज को या कंटेंट को अलग वे से कैसे प्रेजेंट करना है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि स्टीव जॉब जो एप्पल के फाउंडर थे, और उन्होंने जब आईपॉड लॉन्च किया, यानी कि एम पी थ्री प्लेयर जो एप्पल कंपनी का था वो लॉन्च किया था, तभी उन्होंने ये नहीं लिखा था कि फाइव जी बी डेटा का स्टोरेज करने वाला एम पी थ्री प्लेयर हम मार्केट में लॉन्च कर रहे हैं। उन्होंने ऐसा लिखा था, ये लिखने के वजह उन्होंने लिखा था thousand songs in your pocket, मतलब एक हज़ार गाने आपके पॉकेट में आएंगे। इसका मतलब ये है कि उनको presentation करने का एक तरीका पता था, लोगों को अट्रैक्ट करने का एक तरीका पता था। वैसे PowerPoint में ये ज़रूरी है, PowerPoint में ये ज़रूरी है कि आप अपने प्रेजेंटेशंस को बनाते वक्त आप कौन से कंटेंट या कौन से वर्ड को, कौन से टाइटल को यूज़ करें जिससे लोग अट्रैक्ट हो जाए और आपके प्रोडक्ट की तरफ उनका ध्यान लगे। ऐसे ही नहीं कि आप प्रोडक्ट का इंफॉर्मेशन बता रहे हो, कभी आप बिजनेस मीटिंग ले रहे हो तो भी वो presentation इफेक्टिव होना चाहिए। आज के इस tutorial में तो सब कुछ आपको मिलने वाला है। वैसे मैं आपको बताऊं, सपोज मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ मेरे कंपनी का टाइटल। सबसे पहले तो कंपनी का नाम लिखिए, वो ज़रूरी है, Learn More. और Learn More का जो स्लोगन है वो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, Learn More earn more. वैसे तो ये स्लोगन है इसका, learn more earn more and also fun more. मतलब हम कुछ इंटरटेन करके भी पढ़ते हैं। कभी कभी पढ़ाई बहुत बोरिंग लगती है हमें, इसलिए हम कभी कभी इंटरटेनमेंट करते हैं दोस्तों। जोक तो बहुत ज़रूरी है पढ़ते पढ़ते, right? So learn more, earn more and fun more. So ये हमारा स्लोगन है और ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। पहले तो आपको कंटेंट पूरे टाइप करने हैं। मैंने पहले कंपनी का नाम लिखा, फिर मेरा स्लोगन लिखा। तो सेकंड स्लाइड में मैं यहाँ पे टाइटल में टाइप करता हूँ what you will learn, what you will learn. Okay, तो लोगों को ये तो पता चलना चाहिए कि Learn more है तो क्या आप सीखने वाले हो। तो सेकंड स्लाइड के टाइटल में मैंने ये लिख दिया और उसके अंदर कंटेंट में मैं लिखूंगा क्या क्या मैं पढ़ाने वाला हूँ, ये कंटेंट लिखूंगा मैं। तो ये यहाँ पे आपको बताना है कि आपके प्रोडक्ट के क्या फीचर्स है या आप कौन कौन सी सर्विस दे रहे हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बता रहे हो। वो सर्विस मार्केट के कंपेयर से कैसी अच्छी है, कैसी बेहतर है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करनी पड़ेगी। कंटेंट राइटिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कंटेंट राइटिंग कर लो, डिज़ाइनिंग वगैरह के बारे में या एनिमेशन के बारे में बाद में सोचो, राइट। तो इस presentation के बारे में मैं ज़्यादा नहीं लिख रहा हूँ, Learn More के बारे में ये थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए मैं Learn More की जगह यहाँ पे दूसरा कुछ प्रोडक्ट लेता हूँ जो आपको फनी वे से पढ़ाने की मैं कोशिश करूँगा उसे, और फनी वे से प्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा जो मेरे हमेशा मेरे स्टूडेंट को मैं पढ़ाता हूँ। इसलिए मैंने प्रोडक्ट का नाम बदल दिया है और मैंने लिया है झंडू बाम। झंडू बाम में क्या स्लोगन होता है बताइए मुझे। एक बाम तीन काम। यहाँ पे मैंने इस तरह से लिखा है, देखिए दे रहा है आपको एक बाम तीन काम। ये एल साइलेंट है तो यहाँ पे आ, बाम ही पढ़ना है इसे दोस्तों, ये बालम मत पढ़िए। एक स्टूडेंट को मैंने पढ़ने के लिए बोला था तो उसने पढ़ा था एक बालम तीन कालम। ओ माय गॉड, क्या पढ़ा था उसने, मैं तो चौंक गया था। तो ऐसा मत आप पढ़िए, ये एक बाम तीन काम है। आप काम को के डबल ए एम भी लिख सकते हैं, मैंने लेकिन यहाँ पे इस वर्ड को राइम करने के लिए ऐसा लिखा है। काम में भी एल साइलेंट रखिएगा। फिलहाल आपको दिख रहा है झंडू बाम मैंने लिखा है और ये प्रोडक्ट के बारे में हम कुछ एडवर्टाइज बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे सेकंड स्लाइड पे क्लिक किया और उसके टाइटल में मैंने लिखा फीचर्स ऑफ झंडू बाम। तो झंडू बाम के हम फीचर्स यहाँ पे लेंगे, फीचर्स या फीचर्स इतना ही टाइटल देंगे हम। और फीचर्स यहाँ पे लिखते हैं हल्दी और चंदन के गुणों से भरा हुआ। वैसे तो वो विको टर्मर ही होता है और मैं यहाँ पे बस लिख रहा हूँ, हमें अपने प्रोडक्ट की बड़ाई है तो करनी है, कुछ भी लिख दो अभी फ़िलहाल तो। और मैं पहले ही बता दूं कि ये सब घटनाएं काल्पनिक है, इनका वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं है। नहीं तो आप बोलोगे यार सर क्या बोल रहे हो, हल्दी और चंदन से झंडू बाम बनता है क्या? नहीं बनता है, I know that, but मैं ऐसे लिख रहा हूँ हंड्रेड परसेंटेज आयुर्वेदिक। वैसे कोई भी प्रोडक्ट जो आपको मेडिकल में मिलता है ज़्यादातर वो आयुर्वेदिक हंड्रेड परसेंटेज होना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे हंड्रेड परसेंटेज आयुर्वेदिक। झंडू बाम वैसे मुझे पसंद है, मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कभी कभार सर दर्द होता है ना तो मैं झंडू बाम लगा लेता हूँ। यार कभी कभार होता है, सबको होता है, इंसान है, कभी कभी मशीन अपनी गर्म हो जाती तो झंडू बाम उसे ठीक कर लेता है। हंड्रेड परसेंटेज आयुर्वेदिक के साथ मैं कुछ और लिख देता हूँ यहाँ पे।
तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया सर्दी सर दर्द और बदन दर्द का अंत तुरंत। अगर आप चाहते इसे हिंदी में टाइप करना तो हिंदी में कैसे टाइप करना है, माइक्रोसॉफ्ट इंडिक टूल लेके आप कर सकते हैं। और माइक्रोसॉफ्ट इंडिक टूल के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था, उसके लिए मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक दे दूंगा। माइक्रोसॉफ्ट इंडिक टूल आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आप टाइप करोगे तो हिंदी में वो टाइप कैसे होगा, अलग अलग तरीके हिंदी में टाइप करने के। फिलहाल तो मैं आपको यहाँ पे बस कंटेंट टाइप करके दिखाना चाहता हूँ, इसलिए मैंने ये तीन ही फीचर्स लिखे, आप और भी फीचर्स ले सकते हैं। उसके बाद और कंटेंट मुझे ऐड करने हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लेता हूँ प्राइसेस। लेकिन प्राइसेस में मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पे प्राइसेस में थोड़ा सा दो कॉलम वाला चाहिए मुझे यहाँ पे कंटेंट, तो मैं लेआउट में जाऊँगा और यहाँ पे लेआउट में जाकर मैं टू कंटेंट वाला ले लेता हूँ। टू कंटेंट में मैं यहाँ पे एक साइड में लिख देता हूँ, यहाँ पे सपोज़ प्राइसेस में कैसा लगेगा, सपोज़ यहाँ पे लेता हूँ मैं एकदम 50 ग्राम का लेता हूँ, 50 ग्राम से स्टार्ट करते हैं हम लोग, 50 ग्राम और I don't know कितना प्राइस रहेगा, एक 50 ग्राम का हम लोग यहाँ पे लेते हैं लगभग 50 रुपीज़। ओके, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे 100 ग्राम का लिख सकते हैं। और आगे आपको और भी ज़्यादा लिखना है तो 1 किलो, 2 किलो, 3 किलो, इतना तो झंडू बाम नहीं मिलता, इतना ज़रूरी भी नहीं पड़ता है, लेकिन किसी का ज़्यादा ही सर दर्द हो रहा है तो उसके लिए यहाँ पे इतना <laughs> झंडू बाम मैंने लिख दिया है। और यहाँ पे इसकी प्राइस मैं अकॉर्डिंग टू that ऐसे कुछ बढ़ा रहा हूँ यहाँ पे। सो रैंडमली प्राइस मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, कुछ भी लिख रहा हूँ, बस आपको यहाँ पे कंटेंट चाहिए इसीलिए हमने ये लिया है। मैं इसीलिए पहले से बोल रहा हूँ कि इसे पर्सनली ना ले, ये बस मुझे एनिमेशंस वगैरह आपको सिखाने के लिए कुछ कंटेंट चाहिए इसलिए मैंने लिया है। इसके रेट वगैरह बिल्कुल एक्चुअल के साथ कंपेयर ना करें, ये काल्पनिक है, वास्तविक जीवन से दोबारा बता देता हूँ कोई संबंध नहीं। और पीपल कमेंट और people review, you can write like this, ये टाइटल मैं दे रहा हूँ। यहाँ पे करता क्या हूँ मैं, एक काम करता हूँ, ये जो प्लेस होल्डर दिख रहा है ना, इसके बॉर्डर पे क्लिक करके इसे डिलीट करता हूँ, इस प्लेस होल्डर की ज़रूरत नहीं है मुझे। तो यहाँ पे पीपल रिव्यू के लिए मुझे कुछ पिक्चर्स चाहिए जिनका रिव्यू मुझे लिखना है, तो मैं यहाँ पे इंसर्ट पिक्चर्स में जाऊँगा। ऊपर दिखाई दे रहा है आपको इंसर्ट पिक्चर टैब ऑप्शन है, मतलब इंसर्ट टैब में पिक्चर ये ऑप्शन है। तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है। यहाँ पे कुछ पिक्चर्स है, मैं कुछ अलग फोल्डर में से पिक्चर लेना चाहता हूँ तो यहाँ से आप अलग अलग फोल्डर में से पिक्चर ले सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास कुछ पिक्चर है, इस फोल्डर को मैंने सिलेक्ट किया, इसके अंदर कुछ पिक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। इसमें से मैंने ये एक पिक्चर लिया और स्क्रॉल करके और भी पिक्चर्स है। चलिए मैंने ये दो पिक्चर ले लिए यहाँ पे और यहाँ पे पिक्चर लेके मैंने रख दिया। चलिए यहाँ पे एक शाहरुख का पिक्चर आ गया है। यहाँ पे मैं शाहरुख के पिक्चर्स को इस तरह से साइज़ कम कर देता हूँ और ये एक पिक्चर मैं यहाँ पे साइज़ कम कर देता हूँ। ये लग रहा है शाहरुख ने यहाँ पे झंडू बम लगा के आराम कर रहा है, वैसे लग रहा है। <laughs> ओके, सो यहाँ पे I am doing one thing, यहाँ पे मैं इसे ऐसा रख देता हूँ। ओके, चलिए इस पिक्चर को क्रॉप भी कर सकते हैं आप, क्रॉप करना है ऐसे ज़्यादा लग रहा है आपको तो ये क्रॉप कर दो, एक एक लाइन में दिखाई देगा आपको, राइट। इस तरह से क्रॉपिंग के लिए क्लिक कीजिए, क्रॉप टूल यहाँ पे फॉर्मेट टैब आता है, ऊपर दिखाई दे रहा है फॉर्मेट टैब। फॉर्मेट टैब के अंदर राइट कॉर्नर में क्रॉप टूल रहता है। जैसे आप इस क्रॉप टूल पे क्लिक करते हो ये क्रॉप ऐसे ऑप्शन देता है और जिसे आप लेके ऊपर नीचे खींचोगे तो ऐसा क्रॉप हो जाएगा। फिलहाल मैंने इतना क्रॉप कर दिया, बाजू में क्लिक कर दिया।
ओके, अब आपको यहाँ पे रिव्यू देना है पीपल के, तो इंसर्ट में जाइए। इंसर्ट में यहाँ पे शेप्स ऑप्शन है, ये भी PowerPoint में बहुत यूजफुल होता है अलग अलग प्रेजेंटेशन में। तो मैं कुछ दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कुछ कोलआउट शेप्स है, नीचे आइए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है callout shape, right. Callout shape में आपको करना है क्लिक और यहाँ से कोई भी कोलआउट शेप ले सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये वाला कोलआउट शेप ले रहा हूँ एंड यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। तो शाहरुख खान कुछ बता रहा है कि मैंने झंडू बाम लगाया इसलिए मेरा सरदर्द गायब हो गया। तो शाहरुख खान यहाँ पे झंडू बाम के बारे में बता रहा है कि उसे झंडू बाम के बारे में कैसे फ़ायदा हुआ। तो राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे एडिट टेक्स्ट कीजिए। एडिट टेक्स्ट यानी कि इसके अंदर कुछ लिखना है आपको। तो क्या लिखेंगे हम इसमें, इसमें लिखेंगे आ, इसमें हम ऐसा लिखेंगे, ए Zandu balm thanks a lot. मैं तो शाहरुख की तरह आवाज़ नहीं निकाल पाता हूँ, लेकिन मैंने यहाँ पे कोशिश की और आपको दिखाई दे रहा है शाहरुख खान क्या बोल रहा है झंडू बाम के बारे में, कि उसकी वजह से झंडू बाम की वजह से शाहरुख खान को नींद आ गई अच्छे सी। ओके, तो यहाँ पे और एक बार फिर से मैं शेप में जाऊँगा और यहाँ पे दूसरा कुछ लूँगा। यहाँ पे ये वाला क्लाउड कोलआउट शेप, यहाँ पे देखिए मैं जूम करके बता रहा हूँ क्लाउड कोलआउट से, इसे लेके मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ। और ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग करना है। क्लिक एंड ड्रैग करने के बाद आपको यहाँ पे ये येलो पॉइंट दिख रहा है ना, ये येलो पॉइंट ऐसा रखना है। देखिए इसके ऊपर भी क्लिक करेंगे येलो पॉइंट आता है। ज़रा मैं ध्यान से दिखाता हूँ आपको येलो पॉइंट, जिसके ऊपर क्लिक करके आप ड्रैग करेंगे तो ये पॉइंट आप ऐसा नीचे रख सकते हैं। ऐसा रख के उसके मुंह पे मत रखो, थोड़ा सा ही रख दो। ये भी यहाँ पे रखेंगे तो भी चलेगा येलो पॉइंट। और ये ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे मतलब कम छोटा ड्रॉ हो गया तो आप ऐसे साइज़ भी बढ़ा सकते हैं। माउस पॉइंटर इसके एरो पॉइंटर पे लेके आ जाओ और ये छोटी मोटी बातें सीख लो, ये PowerPoint में बहुत ज़रूरी है। बीच में क्लिक करके ऐसा इसे खींचना है इधर उधर, राइट। अब इसे राइट क्लिक कीजिएगा, एडिट टेक्स्ट कीजिएगा और यहाँ पे भी लिखिए थैंक्स झंडू बाम, आपकी वजह से मैं डांस करने लगी, थैंक्स टू झंडू बाम। इस तरह से आप लिख सकते हैं, कुछ भी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे लिखना है वो लिख सकते हैं। आपने वो ऐड तो देखी होगी ना, वो टीवी पे आते हैं अलग अलग चैनल्स पे, वो बोलते हैं कि पहले तो मैं बहुत मोटा था, फिर मैंने ये प्रोडक्ट लिया और मैं पतला हो गया। ऐसे कुछ हम यहाँ पे लिख रहे हैं बस आपको प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए। दरअसल ऐसा कुछ इतना फनी वैसे तो नहीं लिखना है आपको, but try to make as possible as presentative कि लोगों का ध्यान वहाँ पे जाए, वो थोड़ा सा इंटरटेनमेंट रहेगा तो भी चलेगा। जैसे आपने बहुत सारे टीवी पे ऐड देखे होंगे, वहाँ पे थोड़ा सा इंटरटेनिंग पार्ट से वो बनाते एंड दे लाइक कि वो लोगों का ध्यान खींचना चाहते हैं। वही कुछ आपको PowerPoint में करना है, इसलिए मैं ये PowerPoint presentation आपके लिए बना के दिखा रहा हूँ। लास्ट स्लाइड में हम लेते हैं थैंक यू फॉर वॉचिंग, कुछ भी आप लिख सकते हैं, thanks for watching, thank you for watching, इस तरह से आप लिख दो लास्ट स्लाइड। और इस स्लाइड का जो लेआउट है, मैं यहाँ पे लेआउट में जाता हूँ और इसे टाइटल ओनली कर देता हूँ। टाइटल ओनली लेआउट कर दिया मैंने, इस टाइटल को मैं नीचे ला के रख देता हूँ। इसे सेंटर वगैरह फॉर्मेटिंग हमें बाद में करनी है, सारी चीज़ें हम करेंगे। यहाँ पे पहले स्लाइड बनाना सीख लो, मैंने कैसी स्लाइड बनाई है। यहाँ पे एक टाइटल स्लाइड है, दूसरी टाइटल एंड टेक्स्ट में फीचर्स लिखे गए हैं, प्राइसेस लिखे गए हैं। प्राइसेस में मैंने यहाँ पे टू कंटेंट वाली स्लाइड ली थी, जो कि लेआउट में यहाँ पे आपको मिलती है टू कंटेंट वाली स्लाइड। तो हमने यहाँ पे लगभग सभी स्लाइड का यूज़ किया है। और यहाँ पे तो हमने टाइटल ओनली रखा और उसके अंदर पिक्चर्स कैसे इंसर्ट किया और साथ में कॉलआउट्स कैसे इंसर्ट किए।
और बहुत सारे शेप है जो कि इंसर्ट में से जाकर आप इसे यूज़ करके अलग अलग प्रेजेंटेशन में अपना यहाँ पे क्या इफेक्ट बढ़ा सकते हैं, प्रेजेंटेटिव बना सकते हैं। तो ये भी शेप्स आप यूज़ करके देख सकते हैं। फिलहाल तो हमें जितनी ज़रूरत पड़ी उतने हमने यूज़ किए। अब हम PowerPoint के प्रेजेंटेशन के एक्चुअल पार्ट की तरफ बढ़ेंगे, जो है डिज़ाइन, transition, animation और स्लाइड शो। क्योंकि अब तक हमने जो देखा है वो PowerPoint के अंदर स्लाइड कैसे बनाना है, स्लाइड इंसर्ट कैसे करना है, स्लाइड के अंदर कंटेंट ऐड कैसे करना है, इन चीज़ों पे हमने ज़रा गौर किया, इन चीज़ों को हमने पहले सीख लिया। क्योंकि मैं डायरेक्टली आपको डिज़ाइन, transition, animation भी पढ़ा सकता था, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आप PowerPoint में ज़ीरो हो और मेरा काम है कि आपको ज़ीरो से पढ़ाऊँ, एकदम ज़ीरो यानी शून्य से लेकर आपको मैं सौ तक लेके जाऊँ, यानी PowerPoint में एक्सपर्ट बनाऊँ। फिलहाल तो यहाँ पे मैं आपको design tab दिखा रहा हूँ और design tab में मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे रेडीमेड PowerPoint की डिज़ाइन मिलती है आपको। ज़्यादा मेहनत तो करनी है नहीं आपको, आपको बस इस एरो पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो एरो दिख रहा है इसमें बहुत सारी और डिज़ाइन मिलेगी। एरो पे क्लिक करते ही आपको बहुत सारी यहाँ पे डिज़ाइन मिल रही है। अब ज़रूरी नहीं कि यही डिज़ाइन सारी आपके PowerPoint में हो, क्योंकि मेरा जो PowerPoint है 2016 है, आपका 2013 रहेगा, तो डिज़ाइन तो टैब है ही है, लेकिन डिज़ाइन कुछ अलग रहेगी, कुछ कम डिज़ाइन भी रहेगी या अलग पैटर्न रहेंगे पुराने वगैरह, या 2010 में भी अलग है, 2007 में भी अलग है। सो यहाँ पे मैं अलग अलग डिज़ाइन यहाँ पे लेता हूँ। शायद 2007 में यहाँ पे design tab नहीं है, थीम्स टैब रहेगा, समथिंग लाइक that. तो आपको बस यहाँ पे लेके माउस पॉइंटर उसके ऊपर घुमाना है माउस पॉइंटर, और आपको पीछे दिखाई दे रहा है कि ये अप्लाई हो रहा है। लेकिन एक बात याद रखिए, अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो क्लिक करूंगा तो क्या होगा, ज़रा नोटिस कीजिए। हमारी पहली स्लाइड यहाँ पे टाइटल स्लाइड है, सेकेंड स्लाइड टाइटल के अलावा सभी स्लाइड से अलग अलग। तो यहाँ पे मैं पहली स्लाइड पे यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि मैंने डिज़ाइन अगर क्लिक कर दिया, कोई भी डिज़ाइन पे पैटर्न पे क्लिक कर दिया, तो पहली स्लाइड से लेकर सभी स्लाइड पे डिज़ाइन आ रही है। आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे सभी स्लाइड पे डिज़ाइन आ रही है। तो मैं कोई भी थीम्स के ऊपर, कोई भी डिज़ाइन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो वो themes entire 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 presentation में अप्लाई हो रही है, दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे एक नोटिस कीजिए कि टाइटल वाली जो स्लाइड रहती है उसका प्रेजेंटेशन कुछ अलग आ रहा है, और जो टाइटल एंड कंटेंट वाली है बाकी के सब उसका प्रेजेंटेशन कुछ अलग तरीके से आपको दिखाई दे रहा है। वहाँ पर दिखाई दे रहा है थीम कैसे अप्लाई हो रहा है। तो ये जो थीम है मुझे सबके लिए सिमिलर थीम अप्लाई हो जाती, मैं एक सिंगल क्लिक करता हूँ तो। लेकिन आप चाहते कि नहीं, सबके लिए अलग अलग थीम चाहिए, मतलब पहले स्लाइड के लिए ये थीम चलेगी, तो मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँगा, पहले स्लाइड के लिए ही ये अप्लाई होनी चाहिए। तो जो स्लाइड सिलेक्टेड है हमारी, यहाँ पे देखिए apply to selected slide, apply to all slide, ये थीम को डिलीट करना है, डिफ़ॉल्ट सेट करना है, ये भी ऑप्शन है यहाँ पे। डिफ़ॉल्ट मतलब PowerPoint स्टार्ट होते ही ये थीम चालू हो जाएगी, आपको ब्लैंक थीम नहीं मिलेगी, ये मत कीजिए। लेकिन फिलहाल तो डिलीट तो नहीं करना है, हमें अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड करना है। देखिए अभी क्या हुआ, पहली स्लाइड के लिए थीम आ गई, बाकी स्लाइड के लिए जो पुरानी थीम हमने अप्लाई की थी वो आ गई है।
राइट। तो हर एक स्लाइड को अलग-अलग थीम आप दे सकते हैं। स्लाइड को सिलेक्ट करना है, उस थीम पे जाके राइट क्लिक करना है, अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड। यहाँ पे अलग थीम आ गई है। आप चाहते हैं इसके लिए अलग थीम, ये ठीक, इसके लिए ये ठीक मुझे लग रही है, इसके लिए लेकिन अलग थीम करनी है मुझे, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ से जो भी थीम अच्छा लग रहा है, ये थीम देखिए कैसा लग रहा है, ठीक लग रहा है, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और अप्लाई टू सिलेक्टेड स्लाइड करना है। लेकिन यहाँ पे देखिए इसमें इस थीम में क्या हो रहा है कि पीपल रिव्यू ये वर्ड नहीं दिखाई दे रहा है, तो आप उसे ड्रैग करके साइड में भी रख सकते हो उठा के, या उसका अलाइन वगैरह चेंज कर सकते हो। होम टैब में जाइए, इसे लेफ्ट अलाइनमेंट रखिए, इसे ड्रैग करके ऐसा रख सकते हैं। मतलब आप बाद में चेंजेस भी कर सकते हो उस थीम के अंदर आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, या फिर आपको थीम ही बदलनी है तो आप थीम बदल सकते हैं। लेकिन ध्यान रहिए कि जिस स्लाइड पे आप क्लिक कर रहे हो उसके लिए थीम अप्लाई करना है, तो डिज़ाइन में उस थीम के ऊपर जो भी आप यहाँ पे थीम सेलेक्ट कर रहे हो उसके ऊपर राइट क्लिक करके apply to selected slide, right. देखिए लास्ट थीम ये मुझे चाहिए थी और ये थैंक्स फॉर वॉचिंग जो है इस बॉक्स की साइज़ में ऐसा कम करूँगा, यहाँ पे एरो ला के ऐसा कम करना है, इसके बॉर्डर पे क्लिक करके यहाँ पे रख देना है। आप कस्टमाइज फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। जैसे अभी ये झंडू बाम है, यहाँ पे आया है, तो झंडू बाम की साइज़ मुझे कम लग रही है तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा, होम में जाऊँगा और इसकी साइज़ बढ़ा दूंगा ऐसे, इसे बोल्ड करूँगा, इसे होम टैब में जो फॉर्मेटिंग्स हम करते हैं जनरली वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। आप चाहते हैं तो झंडू बाम का यहाँ पे पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं पिक्चर ऐड करता हूँ, मैं पहले से इसे गूगल में लेके रखता हूँ डेस्कटॉप पे। तो यहाँ पे मैं पिक्चर लेने के लिए दोबारा जाऊँगा इंसर्ट में। इंसर्ट में आपको पता ही है यहाँ पे एक पिक्चर ऑप्शन है जो कि आपको क्लिक करना है पिक्चर्स में, और उसके बाद यहाँ पे झंडू बाम का मैंने पहले से पिक्चर यहाँ पे इंपोर्ट करके रखा था टाइम सेव करने के लिए, और यहाँ पे मैं इंसर्ट कर देता हूँ। वैसे मैं आपको बताऊँ कि ये वीडियो झंडू बाम वालों ने स्पॉन्सर नहीं किया है, मैं बस यहाँ पे आपको एक फनी वे से प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए यहाँ पे झंडू बाम लिया है। एक बाम तीन काम, समझे झंडू, आई मीन समझे झंडू बाम का प्रोडक्ट के बारे में मैं बता रहा हूँ आपको, झंडू नहीं बोल रहा हूँ मैं आपको दोस्तों। ओके, गलत ना समझिएगा कभी, हमारा इरादा हमेशा रहता है सही। तो यहाँ पे मैंने झंडू बाम का ये प्रोडक्ट रख दिया है और आपको ये समझ में आया। अभी थोड़ा सा इसे भी प्रेजेंटेटिव बनाना है तो आपको फॉर्मेट मिलता है झंडू बाम को फॉर्मेटिंग करने के लिए। इस झंडू को हम करते हैं थोड़ा सा फॉर्मेट। तो इसको देखिए, वाह इंटरेस्टिंग है, झंडू देखिए कैसा हो रहा है, आई मीन झंडू बाम का ये इमेज देखिए कैसे हो रहा है। आप अलग अलग फॉर्मेट में, अलग अलग डिज़ाइन में, अलग अलग स्टाइल में यहाँ से इस झंडू बाम को मतलब ये पैटर्न दे सकते हैं आपको जो लगता है। स्टाइल्स अवेलेबल है बहुत सारी। इसके अलावा आप चाहते हो तो यहाँ पे पिक्चर इफेक्ट्स में भी जा सकते हैं जिसमें रिफ्लेक्शन ऑप्शन है। ये रिफ्लेक्शन देखिए कैसा आ रहा है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप चाहते हो तो रिफ्लेक्शन यहाँ पे रखिए, रिफ्लेक्शन आप पे दिखाई दे रहा है अभी आपको। पिक्चर इफेक्ट्स में रिफ्लेक्शन के अलावा यहाँ पे थ्री डी रोटेशन भी है और बहुत कुछ है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मैं बस आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये अप्लाई कैसे किया जाता है। बस माउस लेके उसके ऊपर क्लिक करो, वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि उसका इफेक्ट कैसे हो रहा है। तो ये इसमें से जो स्टाइल आपको अच्छी लगती है वो स्टाइल सिलेक्ट कीजिए और अप्लाई कीजिए। जैसे मुझे ये स्टाइल अच्छी लगी, मैंने ये अप्लाई कर दी, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे प्रोडक्ट प्रॉपरली आ चुका है। इसको ऊपर रखना है, आप ऊपर रख सकते हैं इसके कंपेयर में। एक बाम तीन काम, ये जोड़ा छोटा नज़र आ रहा है, इसे भी आप बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक बाम तीन काम को भी मैंने बड़ा कर दिया, थोड़ा नीचे लीजिए। तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसे सेट कीजिए। बाकी स्लाइड में भी आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप झंडू बाम का प्रोडक्ट वगैरह ऐड करना है कर सकते हैं। सारी चीज़ें एक बार यहाँ पे ज़रूर करके देख लीजिएगा। अब डिज़ाइन तो मैंने आपको बताया कि डिज़ाइन में होता क्या है, कैसे करना है। डिज़ाइन में यहाँ पे अपनी जो डिज़ाइन दी उसका कलर्स बदलना है तो आगे ऑप्शन है कलर्स भी। तो यहाँ पे डिज़ाइंस के कलर्स आपको अलग-अलग रेडीमेड कलर्स मिलते हैं जो कि यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। कलर्स में जाइए और जो कलर्स पैटर्न चाहिए आप ज़रा देख सकते हैं मैं कैसे माउस पॉइंटर इसके ऊपर मूव कर रहा हूँ तो तुरंत आपको डिज़ाइंस दिखाई दे रही है, राइट। आपको लगता है कि ये कलर ठीक है, ये कलर ठीक है, ये झंडू बाम से रिलेटेड लग रहा है तो ये कलर दीजिए ग्रीन कलर के हिसाब से, तो आप उस डिज़ाइन को कलर दे सकते हैं। हर एक स्लाइड के लिए अलग-अलग आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पे इस स्लाइड के लिए अलग डिज़ाइन, अलग कलर, तो इस स्लाइड के लिए चाहिए तो इस स्लाइड पे क्लिक कीजिए, उसके लिए अलग अलग पैटर्न, अलग अलग कलर्स आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो वेरिएंट्स आपको बहुत सारे मिलते हैं design tab के अंदर और साथ में ही स्लाइड की साइज़ भी मिलती है। हम हमेशा रखते हैं वाइड स्क्रीन साइज़, दिखाई दे रहा है, लेकिन कभी कभार प्रेजेंटेटिव में हमें फोर रेस टू थ्री चाहिए तो आप इसे फोर रेस टू थ्री भी कर सकते हैं। और वो पूछ रहा है कि four raise to three maximum fit चाहिए तो आपको दिखाई दे रहा है अभी फोर रेस टू थ्री आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइड कैसे दिखाई दे रहा है, पहली स्लाइड कैसे दिख रही थी और अभी कैसे। अब ये पिक्चर और टेक्स्ट यहाँ पे नहीं बैठ रहे लेआउट के हिसाब से, तो हम ये नहीं करेंगे, हम इसे वाइड स्क्रीन ही रखेंगे। That will be cool. Wide screen presentation पे बहुत बेटर लगता है, बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हम वाइड स्क्रीन ही रखेंगे। स्लाइड साइज कस्टम करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन है कस्टम स्लाइड साइज, और जहाँ से आप यहाँ पे कस्टम भी कर सकते हैं कि आपको लैंडस्केप रखना है स्लाइड का ओरिएंटेशन, लैंडस्केप यानी हॉरिजॉन्टल, जैसे एक्सेल में देखा था हमने लैंडस्केप यानी हॉरिजॉन्टल रहता है, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल भी यहाँ पे होता है, लेकिन ऑलरेडी प्रेजेंटेशन वैसे भी लैंडस्केप में रहता है तो उसे रखने की ज़रूरत नहीं है हमें। और यहाँ पे फॉर्मेट बैकग्राउंड भी ऑप्शन आपको दिया है। फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाने के बाद आपके सामने एक राइट साइड में टास्क पेन आता है। इस पेन में आप बैकग्राउंड के लिए यहाँ पे कुछ कर सकते हैं, जैसे मैं इसको सिलेक्ट किया है अभी, अभी आपको दिखाई देगा इसमें बैकग्राउंड कौन सा है, सॉलिड फील है, यानी कि व्हाइट कलर है। व्हाइट कलर की जगह अगर आप बैकग्राउंड दूसरा कुछ रखना चाहते हैं तो आपको बैकग्राउंड तुरंत नजर आ रहा है, राइट। अगर आप हाइड बैकग्राउंड ग्राफिक्स करना चाहते हैं तो ग्राफिक्स पूरा गायब हो जाएगा। यहाँ पे बैकग्राउंड के जो ग्राफिक्स है ना वो ऑटोमेटिकली थे, वो मैंने गायब कर दिए। अब मैं यहाँ पे कलर्स वापस वाइट करना चाहता हूँ, यहाँ पे मैंने वाइट किया, उसकी जगह आप ग्रेडियंट कलर रखना चाहते हैं, यहाँ पे दो तीन कलर आ जाते हैं ग्रेडियंट में, आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इस कलर का ग्रेडियंट स्टॉप से अलग अलग पोजीशन पे रख सकते हैं। राइट साइड में ये पैनल आपको मिल रहा है और इसे यूज़ करके आप अच्छी तरह से अलग अलग बैकग्राउंड रख सकते हैं। इवन पिक्चर भी रख सकते हैं, पिक्चर एंड टेक्सचर में जाओ फाइल में जाओ और आपको लगा कि यार कोई पिक्चर चाहिए बैकग्राउंड में, तो यहाँ से आप अलग अलग पिक्चर्स में से कोई भी एक पिक्चर में से एक पिक्चर पिक कर सकते हैं। जैसे आपको जो भी अच्छा लग रहा है वो इंसर्ट कीजिए, यहाँ पे वो पिक्चर दिखाई देगा। फिलहाल मुझे ये सारी चीज़ें नहीं रखनी, मैंने बस आपको बता दिया है कैसे करना है। सॉलिड फील रख रहा हूँ जैसे था वैसे। और ये बैकग्राउंड ऑप्शंस, तो हमने design tab कंप्लीटली यहाँ पे सीख लिया है कि design tab से हम किस तरह से फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, स्लाइड के ऊपर थीम्स और थीम्स के वेरिएंट्स कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्लाइड की साइज और बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड का ग्राफिक्स कैसे गायब कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये समझा होगा। और अब तक का Video आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। इस Video को बनाने के लिए मैं मेहनत ले रहा हूँ तो आप थोड़ा सा लाइक करने के लिए मेहनत लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा इस Video को, उनको भी पता चलने दीजिएगा कि PowerPoint के अंदर इतनी सारी चीज़ें रहती है जो एक ही Video में एक्सप्लेन की है किसी ने, किसी ने यानी मैंने एक्सप्लेन की है दोस्तों, और वो सब आपके लिए है। और मैं साथ में ये बताऊँ कि Learn More चैनल पे और भी कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियोज़ है, वो भी आप देखेंगे। उम्मीद है आपसे, अगर आप मेरे नए सब्सक्राइबर हो तो ज़रूर एक बार विजिट करके Learn More चैनल के बाकी की वीडियोज़ देखिए। फिलहाल design tab होने के बाद हम बढ़ने वाले ट्रांजिशंस टैब की तरफ। Transitions tab ये मेरा फेवरेट टैब है, उसके अलावा animation भी मेरा फेवरेट है, लेकिन ट्रांजिशन बहुत ईजी और इंटरेस्टिंग presentation बनाता है आपका। सबसे पहले मैं आपको बताऊं transition tab पढ़ाने के पहले, अगर मैं यहाँ पे F5 button press करता हूँ, यानी कि मैं इस स्लाइड को प्रेजेंट करना चाहता हूँ लोगों के सामने अभी, तो अब बारी मुझे प्रेजेंट करने की, तो मैं F5 button press करूँगा यानी स्लाइड शो। तो जैसे ही मैं F5 press करूँगा यहाँ पे मुझे फुल स्क्रीन में स्लाइड दिखाई देगी, जैसे कि आपको दिखाई दे रही है। झंडू बाम एक बाम तीन काम। मैं डाउन एरो प्रेस करूँगा सेकेंड स्लाइड आएगी, फिर मैं डाउन एरो या माउस क्लिक करूँगा तो नेक्स्ट स्लाइड आएगी, फिर मैं डाउन एरो नेक्स्ट स्लाइड आएगी जो कि आपको दिखाई दे रही है, और नेक्स्ट स्लाइड। ओके, तो लास्ट स्लाइड होने के बाद down arrow end of slide show click to exit. तो अगर आप क्लिक करोगे तो एग्जिट होगा। तो ये हो रहा है यहाँ पे, राइट। मुझे यहाँ पे प्रेस करना पड़ रहा है कीबोर्ड की की या फिर माउस का क्लिक। तो मैं चाहता हूँ कि ये ऑटोमेटिक हो, और मैं साथ में चाहता हूँ कि एक स्लाइड जाते समय दूसरी स्लाइड के बीच में कोई ट्रांजिशन आए, साथ में कोई साउंड आए, तो ये सारी चीज़ें पॉसिबल है। जी हाँ, पॉसिबल है। करना क्या है मैं आपको सिंपली अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ ट्रांजिशंस टू दिस स्लाइड आ रहा है, इसमें डाउन एरो पे क्लिक करो, यहाँ पे और ट्रांजिशन आपको मिल रहा है। इस ट्रांजिशंस में मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि आप कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे हैं PowerPoint का, उसके हिसाब से आपको ट्रांजिशन दिखाई देंगे, लेकिन ट्रांजिशन रहेंगे ज़रूर। अब जो मैं ट्रांजिशन यहाँ पे दिखा रहा हूँ वही ट्रांजिशन आपके PowerPoint में रहेंगे, चांसेस कम है क्योंकि आपका वर्जन मेरे से मैच कर रहा है, 2016 का है, तो ज़रूर सेम ट्रांजिशन आपको मिलेंगे। 2013 में भी यही लगभग ट्रांजिशन है, लेकिन 2010 या टू सेवन है Microsoft PowerPoint आपका, तो ट्रांजिशन अलग मिलेंगे, लेकिन आप ऐसे ही प्रैक्टिस करेंगे जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। सेम स्टेप्स आपको अप्लाई करने हैं। करना क्या है, सबसे पहले तो जो ट्रांजिशन आपको पसंद है उसे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे बहुत ट्रांजिशन है और मैं यहाँ पे सबसे पहले ले रहा हूँ, चलो ये कर्टन मुझे ज़रा थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगता है इंट्रो पार्ट में। कर्टन मतलब खुल रहा है, चलो हमारा झंडू बाम प्रोडक्ट लॉन्च हो रहा है, वाह इंटरेस्टिंग। कर्टन ओपन यहाँ पे मैंने दिया। यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा ये यानी ये ट्रांजिशन अप्लाई होता है। वाइंड देखिए ये होता है, और इस वाइंड के लिए कुछ इफेक्ट भी मिलते हैं यहाँ पे। इफेक्ट मतलब अभी वाइंड जो है कहाँ से आ रहा है, कैसे जा रहा है, ये राइट साइड में राइट कॉर्नर में चला जा रहा है, तो मैं यहाँ पे करता हूँ लेफ्ट। अभी देखिए वाइंड कहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर में चला जाएगा। ये होता है ट्रांजिशंस, मतलब ट्रांजिशन में इफेक्ट भी मिलते हैं आपको। यहाँ पे जो इफेक्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ से आप इफेक्ट ले सकते हैं। तो वाइंड या कर्टन या ड्रेप जो भी ट्रांजिशंस आप ले रहे हो उसके लिए इफेक्ट ऑप्शन मिलते हैं। कर्टन्स के लिए नहीं है, इसके लिए है ज़रूर। अब ये देखिए राइट साइड से गिरेगा, ओके, ये यहाँ पे लेफ्ट साइड से गिरेगा, जो आपको चाहिए वैसे आप ले सकते हैं। अच्छा, ये ट्रांजिशन मुझे हर एक स्लाइड के लिए रखना है तो मैं यहाँ पे अप्लाई टू ऑल करूँगा, बस अप्लाई टू ऑल करूँगा, सभी स्लाइड के लिए अप्लाई हो जाएगा। लेकिन जब मैं F5 बटन अभी प्रेस करता हूँ, F5, चलिए मैं F5 कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए ट्रांजिशन आ रहा है। अब मुझे नेक्स्ट स्लाइड में जाने के लिए डाउन एरो प्रेस करना पड़ेगा क्योंकि मैंने अभी तक ऑटोमेटिक नहीं किया है। देखिए सभी स्लाइड के लिए सेम ट्रांजिशन अप्लाई हो रहा है, एक के बाद एक ड्रेप यहाँ पे हो रहा है ट्रांजिशंस, जैसे ऊपर से पेज ऐसा नीचे स्लाइड डाउन हो रहा है, हम कैलेंडर की तरह जैसे पेज पलटते हैं ना वैसे हो रहा है यहाँ पे। सो, आप एक ही ट्रांजिशन नहीं देना चाहते सभी स्लाइड के लिए, तो करना क्या है, इस स्लाइड को क्लिक करने के बाद आपको ये देना है, ये दे दिया। सेकेंड स्लाइड पे क्लिक करने के बाद आपको ये वाला देना है, फ्रैक्चर वाला, तो दे दिया। थर्ड स्लाइड पे क्लिक करने के बाद आपको क्रश वाला चाहिए। क्रश मतलब कौन सा, वो लड़की वाला क्रश नहीं है, ये क्रश अलग, crush you know crush, okay, crush and crush में फ़र्क है, ओके। तो यहाँ पे आपको पील ऑफ देना है तो पील ऑफ दीजिए। यहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग और है, ये ये वाला देखिए, और ऑर्गेनी, ऑर्गेनी कर, ऑर्गेमी, सॉरी, ओरिगामी, ओरिगामी, ये ये मुझे बोलना है, okay, now I got the correct pronunciation. यार कैसे नाम रखते हैं, आप भी ट्राई कीजिएगा इसका, ओरिगामी, ओके। सो एरोप्लेन मोड में जाना है, एरोप्लेन मोड में जैसे हम मोबाइल को रखते हैं वैसे यहाँ पे है, तो यहाँ पे जो भी चाहिए वो रख दीजिएगा। वाह ये इंटरेस्टिंग है, लेकिन टुक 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 टुक, वाह फ्लाइंग हो रहा है। सो आप ओरिगामी देखे देखिए। अब यहाँ पे मैं F5 करके दिखाता हूँ, सबके लिए अलग अलग है कि नहीं है। Let's have a look this. पहले के लिए आ रहा है, डाउन एरो प्रेस कीजिए या फिर एंटर बटन भी प्रेस करेंगे तो भी चलेगा। दिखाई दे रहा है, सेकेंड वाला आ गया, तीसरा वाला क्रश, वाओ, चौथा वाला ये कौन सा था, पील ऑफ था समथिंग है ना, राइट। और ये है हमारा ओरिगामी, वाह, इंटरेस्टिंग। ओके, ये हमने ट्रांजिशंस यहाँ पे दे दिए हैं। कैसे अप्लाई करना है ट्रांजिशंस आपको डेफिनेटली समझा होगा। Video तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का Video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और साथ में कमेंट करके अब तक का Video कैसे लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले टॉपिक की ओर। आप मेरे स्मार्ट यूजर हो यार, समझा ही होगा, राइट। तो अब मैं आपको बताऊं कि transition में जितने ट्रांजिशंस यहाँ पे ज़्यादा आपको मिल रहे हैं उतने एक एक करके अप्लाई करके देखिए, प्रैक्टिस करके देखिए, मज़ा आ जाएगा आपको। मुझे मज़ा आता है PowerPoint की कोई presentation बनाने के लिए, मुझे बोलता है कि यार कोई presentation बना के दो ना, तो चलो मैं ये transition अप्लाई करके उनको इम्प्रेस कर देता हूँ। वो बोलते हैं यार सर क्या बात है, आपने क्या presentation बनाया, thank you sir, thank you so much sir. वो काफ़ी एक्साइटेड हो जाते हैं, मैं भी खुश हो जाता यार ये तो सब रेडीमेड चीज़ें मैंने यूज़ की है, लेकिन काफ़ी मज़ेदार है यार, काफ़ी मज़ा आ जाएगा आपको। फिलहाल तो मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे राइट साइड में कुछ और ऑप्शंस है। मैंने अप्लाई टू ऑल किया तो, तो एक ही transition सबके लिए हुआ था, लेकिन मैंने क्या किया था, एक एक स्लाइड को क्लिक करके अलग अलग transition दे दिया था। वैसे ही इस transition का ड्यूरेशन आप सेट कर सकते हैं। मतलब ये जो transition आ रहा है, जैसे वाइंड अभी आ रहा है, देखिए कैसे ये स्लोली जा रहा है ना, ये दो सेकेंड्स में चला जा रहा है। अगर आप चाहते हैं ये और स्लो हो, जैसे एक कर्टन मैं दिखाता हूँ, कर्टन ये स्लोली ओपन हो रहा है और ये बहुत स्लो हो रहा है, आप चाहते हैं इसे फास्ट ओपन करना, तो इसका टाइमिंग यहाँ पे कम कर सकते हैं। आप डायरेक्ट लिख दीजिए zero one seconds, okay zero one seconds मतलब जीरो वन सेकेंड्स यानी कि जीरो वन सेकेंड्स यानी कि वन सेकेंड यहाँ पे वो लेगा, और आगे के जीरो जीरो ये पॉइंट वाले सेकेंड, ये सेकेंड है, याद रखो ये मिनट नहीं है, यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए मिनट में नहीं है, ये वन सेकेंड हो गया। और सेकेंड के अंदर के भी पार्ट ले सकते हैं आप, twenty five, one second twenty five, one point twenty five seconds ऐसा भी ले सकते हैं आप। अभी आप एफ फाइव कीजिए, क्या होता है ज़रा ध्यान दीजिए, ज़रा ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। वो कर्टन बहुत फास्ट चला गया। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि उसके लिए बहुत कम टाइमिंग मैंने रखा है, उसको हम जितना ज़्यादा टाइमिंग रखेंगे उतना स्लो आएगा। तो यहाँ पे मैंने अगर छः सेकेंड्स कर दिए, सपोज मैंने यहाँ पे छः सेकेंड्स कर दिए, तो छः सेकेंड्स में कैसे होगा, यहाँ पे देखिए एफ एन एफ फाइव कीजिए, अभी आपको छः सेकेंड्स में दिखाई दे रहा है कैसे हो रहा है, स्लोली ओपन होगा कर्टन्स। तो यहाँ पे आपको समझ में आया कि ये किस तरह से इसका स्पीड हम स्लाइड का रख सकते हैं। हर एक ट्रांजिशंस के लिए यहाँ पे अलग अलग ड्यूरेशंस है, वो ड्यूरेशंस आप, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में आप साउंड इफेक्ट भी दे सकते हैं। चलिए ये साउंड इफेक्ट भी मैं दिखाऊंगा, लेकिन पहले मैं मेरा लैपटॉप का साउंड ऑन कर देता हूँ, क्योंकि मैंने म्यूट किया था बार बार में, वो बीच बीच में कुछ भी आवाज़ आ जाता था, बीच बीच में आवाज़ आता है टॉ टॉ टू टू, इसलिए मैंने उसे बंद कर दिया था। फिलहाल तो मैं आपको दिखाऊँ कि यहाँ पे साउंड के साथ कैसे आएगा। तालियां बजने की आवाज़ आनी चाहिए हमारे स्लाइड के साथ। तो पहली स्लाइड सेलेक्ट करते हैं और तालियां बजने की आवाज़ देनी अप्लाउज, और अभी हम एफ फाइव करेंगे।
चलो मैं भी थोड़ी ऐसे तालियां बजा लेता हूँ। वाह, इंटरेस्टिंग है, आप भी तालियां बजाओ। ये यहाँ पे रेडीमेड साउंड दिया है अप्लाउज, और एरो भी देना है, एरो दीजिए। वैसे आप जो भी ट्रांजिशंस में साउंड अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग साउंड्स है, एक बार ट्राई कीजिएगा। मैं एक ही दिखा रहा हूँ आपको बस यहाँ पे डेमो के तौर पे। आप बाकी के साउंड्स अप्लाई करके देख सकते हैं। वो ट्रांजिशन के दौरान ही आएंगे, क्लिक करो, फिर उसके बाद एफ फाइव करो, आपको वो सुनाई देंगे। उसके बाद आपको ऑटोमेटिक चाहिए, मैंने बोला था ये ऑटोमेटिक होना चाहिए, मुझे डाउन एरो नहीं प्रेस करना है। तो ऑटोमेटिक के लिए यहाँ पे ऑटोमेटिक के लिए ये क्लिक कीजिए और माउस क्लिक ऑफ कर देना है तो कीजिए, मतलब दोनों में से होना चाहिए। एक कभी कभार आपको माउस से करना है तो माउस से भी करना है, ये भी रखिए और ये भी। अगर ये हटा दिया तो माउस से क्लिक मतलब नेक्स्ट स्लाइड नहीं आएगी, याद रखिए। तो ये रखिए, ये भी रखिए। इसमें ऑटोमेटिक क्या होगा, मैं कितना टाइम रखना चाहता हूँ, एक मिनट के बाद एक स्लाइड आ जाए, दो मिनट के बाद, तीन मिनट के बाद, चार मिनट के बाद, पाँच मिनट के बाद, ऐसा रख सकते हैं आप। एक मिनट तो बहुत फास्ट हो जाएगा, दो मिनट बहुत आ, वो भी फास्ट, तीन मिनट रख देते चलिए। लेकिन इस स्लाइड के लिए रखा है मैंने, सेकंड स्लाइड के लिए रखा है क्या, नहीं रखा है, तो इसके लिए जाकर भी आपको ऐसा तीन मिनट सेट करना पड़ेगा। ये स्लाइड कितना मिनट रखना चाहते हैं, जैसे इसको पढ़ने के लिए कितना टाइम लगता है उसको डिपेंड करता है कि उसके ऊपर हम इसका टाइमिंग सेट करेंगे। हम अपना रैंडम टाइमिंग नहीं सेट करेंगे। इसे सपोज पाँच सेकेंड लगता होगा, मिनट नहीं सेकेंड्स की बात कर रहा हूँ मैंने गलती से मिनट बोल दिया, आप समझ लेना यार, कभी कभी वो हो जाता है। मैं इतने घंटे मैं घंटे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, एक घंटा हो गया है रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसलिए शायद कभी कभी ज़बान फिसल जाती है। लेकिन ये चार सेकंड्स मैंने रखा, इसको पढ़ने के लिए सपोज चार या पाँच सेकंड लगेंगे, ऐसा मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ। आप हर एक स्लाइड को जितना पढ़ने के लिए टाइम लग रहा है उसके हिसाब से यहाँ पे टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। कस्टमाइज टाइम इसीलिए तो देना है हमें। वैसे PowerPoint आपको बहुत सारे ऑप्शंस देता है टाइमिंग सेट करने के लिए। जैसे आपका कल प्रेजेंटेशन है तो आज आपको रिहर्सल करनी है तो PowerPoint में रिहर्सल का भी ऑप्शन है, आगे है दोस्तों, बने रहिएगा इसलिए Video में। मैं आपको each and every point PowerPoint का एक्सप्लेन करने वाला हूँ। डोंट गिव अप यार, कुछ नया सीखना है तो बने रहना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैं अभी तक तो यहाँ पे ही हूँ इस Video को बनाने के लिए आप सभी के लिए। तो फिलहाल मैं F5 बटन प्रेस करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ऑटोमेटिक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सबसे पहले तो तालियां बजेंगी, चलिए बजने दो। हमारी झंडू बाम के लिए तालियां बजी है। अब सेकेंड स्लाइड, सेकेंड स्लाइड के लिए हमने साउंड तो नहीं रखा था, लेकिन कुछ चार पाँच सेकंड के बाद ऑटोमेटिक आ रहा है। मैंने वहाँ पे कुछ भी प्रेस नहीं किया दोस्तों। अब ये भी ऑटोमेटिक आ रहा है, क्रैश खचैक, और ये भी ऑटोमेटिक आएगा पील ऑफ। चलो जल्दी आ जाओ। नहीं, इसको मैंने ज़्यादा टाइमिंग रखा था, पाँच छः सेकंड, इसलिए टाइम लगा। इसे चार सेकंड रखा था तो चार सेकंड के बाद आ जाएगा। आप काउंट कर लेना टाइमिंग, मैंने काउंट करा। और ये टुक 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 टुक, ओके, ये पसंद है मुझे। और बस that's it, end of slide show. अब यहाँ पे एक बात मैं बताना चाहूँगा कि ये जो ट्रांजिशंस मैंने अप्लाई किए, इसके बाद कुछ पर्टिकुलर टाइम के बाद ये PowerPoint presentation बंद हो जाएगा। लेकिन एक एडवर्टाइज आपने बनाई है और ये एक स्क्रीन के ऊपर कंटिन्यू प्ले होनी चाहिए। जैसे कोई फंक्शन आपका चालू है तो आप ये एडवर्टाइज कंटिन्यू स्क्रीन के ऊपर प्ले करना चाहते हैं। ये फोटोग्राफ से फोटो एल्बम आपने बनाया है, वैसे PowerPoint में फोटो एल्बम भी बनाते हैं दोस्तों, वो आगे है।
लेकिन आपने ऐसा बनाया है तो आपको चाहते आपकी ये प्रेजेंटेशन आपको बार बार एफ फाइव बटन प्रेस करना ना पड़े, बार बार जाके उसको रीप्ले ना करना पड़े, तो ये लूप में रहे। लूप में जैसे हम वीडियो लूप में करते हैं ना, जैसे मोबाइल में कोई गाना लगाए और आपको पसंद आए और बार बार सुनेंगे आप वो गाना, तो लूप मोड पे डालते हैं बार बार सुनने के लिए आप। तो वैसे ही हम यहाँ पे कर सकते हैं लूप मोड को ऑन। तो इसके अंदर प्रेजेंटेशन का लूप मोड स्लाइड शो इस टैब में रहता है। ये पहले मैं बताना चाहूँगा, स्लाइड शो में यहाँ पे रहता है सेटअप शो, सेटअप हाँ सेटअप नहीं, सेटअप शो। शो करेंगे सेटअप, क्या करना है हमारा show loop continuously until escape, that's it. ये यहाँ पे चेक कर दो और यहाँ पे करना है ओके, दैट्स इट, ओके कर दो। Now let's have a look this. अगर मैं एफ फाइव बटन प्रेस करूंगा अभी, मैं यहाँ पे थोड़ा सा भगा देता हूँ इसे क्योंकि यहाँ पे टाइम जाएगा एक एक स्लाइड आने के लिए। मैं डाउन एरो क्विकली प्रेस कर रहा हूँ या माउस का क्लिक कीजिए क्योंकि मैंने वो भी ऑन रखा है। अब पांचवी स्लाइड आ चुकी है और दोबारा पहली स्लाइड आ चुकी है। मतलब ये प्रेजेंटेशन कंटिन्यू चालू ही रहेगा, ये बंद ही नहीं होगा क्योंकि हमने उसे लूप कंटिन्यूस अंटिल एस्केप ये स्लाइड शो का सेटअप किया है। डिज़ाइन और transition tab यहाँ पे हो चुके ख़त्म। आप ब्रेक लेना चाहते तो ले लीजिएगा, मैं तो कंटिन्यू करते रहूँगा। आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे ब्रेक देना ज़रूरी है क्योंकि आपने एक घंटा पढ़ाई की लगभग लगभग कोई करता नहीं यार एक घंटा पढ़ाई, सब लोग मूवी तीन घंटा देखेंगे, छः घंटा, कोई कोई तो एक दिन में दो दो मूवी देखते हैं, छः छः घंटा। मैंने ऐसे दोस्त देखे मेरे, लेकिन पढ़ाई अगर उनको बोला ना कि यार एक घंटा कर लो, वो नहीं करते। लेकिन आपने कंप्लीट किए, इसका मतलब ये होता है कि आप कुछ ना कुछ लाइफ में बनने वाले हो, आप डेफिनेटली कंप्यूटर में कुछ करने वाले हो। अभी तो आप सीख रहे हो फिलहाल, लेकिन जैसे आप सीखोगे तो आप लाइफ में कुछ आगे बढ़ने वाले हो। ये सेंटेंस लिख के रखिएगा आपके नोटबुक पे। मैंने दोस्तों ये मैं सौ प्रतिशत दावा करता हूँ कि आप एक घंटा स्टडी के लिए दे रहे हो, यानी कि आप अपने आप में कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हो, अपने आप में कुछ चेंजेस चाहते हो। फिलहाल तो ये मोटिवेशनल था थोड़ा सा। अब हम animation की तरफ जाएंगे। animation tab ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ये काफ़ी ज़रूरी है इसे सीखना, समझना और animation देना, क्योंकि बहुत सारे लोग रैंडम animation देते हैं, animation देना कैसे भी दे देते हैं PowerPoint सीख के, और बहुत सारे क्लासेस में, कंप्यूटर क्लासेस में उनको ढंग से PowerPoint animation नहीं बताया जाता। इसीलिए मैं ढंग से animation बताऊंगा, क्योंकि एनिमेशन जब क्लिक करूंगा तो यहाँ पे animation हाईलाइट नहीं हो रहा है। सबसे पहली चीज़ हाईलाइट हो रहा है क्या नहीं, क्योंकि animation इमेजेस के ऊपर और टेक्स्ट के ऊपर दिया जाता है, स्लाइड के ऊपर नहीं, स्लाइड के अंदर के कंटेंट के ऊपर दिया जाता है। तो अगर मैं टेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो ये animation यहाँ पे हाईलाइट होगा, राइट। तो हाईलाइट होने के बाद आपको यहाँ पे डाउन एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पे मिलेंगे ढेर सारे एनिमेशंस। लेकिन इसमें चार मेन टाइप याद रखना है, एक एंट्रेंस, एक एम्फेसिस, एक एग्जिट, एक मोशन पाथ। एंट्रेंस जो होता है वो टेक्स्ट को एंट्री करने के लिए होता है। जब कभी भी आप कोई भी टेक्स्ट को एंट्री करते हुए दिखाना है, मतलब इन करना है स्लाइड के अंदर, तो उसे एंट्रेंस बोला जाता है। बाहर से इन होगा।
और अगर वो टेक्स्ट पहले से अंदर है और उसके ऊपर कुछ ध्यान जाना है लोगों का, मतलब लोगों का ध्यान लेके जाना है, तो वो अंदर ही अंदर एनिमेशन होना चाहिए उसका, मतलब टेक्स्ट है उसी स्लाइड पे, है जगह पे ही एनिमेट होना चाहिए, उसको कलर होना चाहिए, कुछ भी होना चाहिए, उसको बोलते हैं एम्फेसिस। क्या बोलते हैं उसे? एम्फेसिस। तीसरा है एग्जिट। एग्जिट कब होगा दोस्तों? जब आपको लगता है कि अभी इसे गायब करके दूसरे चीज़ के ऊपर ध्यान जाना चाहिए लोगों का, जैसे बैकग्राउंड में कुछ चीज़ रखी है और आगे टेक्स्ट है तो टेक्स्ट हट जाना चाहिए और बैकग्राउंड पे ध्यान देना चाहिए, तो एग्जिट एनिमेशन देके आप उस टेक्स्ट को निकाल सकते हैं, फिर ध्यान कहाँ पे जाएगा? ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड पे चला जाएगा। तो एग्जिट एनिमेशन हम कभी देंगे? बहुत रेयरली देंगे, जब भी हमें टेक्स्ट को हटा देना है स्लाइड के ऊपर से और बैकग्राउंड की तरफ ध्यान लेके जाना है लोगों का, यानी पीछे जो इमेज रखी है उसकी तरफ, तब हम एग्जिट एनिमेशन देंगे, रेयरली यूज़ होता है। और मोशन पाथ की भी ज़रूरत कभी कभार पड़ती है। ये चार अलग अलग तरीके के एनिमेशंस आपको यहाँ पे देने हैं। और जब मैंने क्लिक किया एनिमेशन पे तो यहाँ पे भी आप नोटिस करोगे कि इसमें इतने ही एनिमेशंस नहीं है, उन्होंने कुछ आपको और भी अड्डा दे दिया, अड्डा मतलब और स्टोरेज दे दिया है, मोर एंट्रेंस एनिमेशन इफेक्ट्स का। और यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे रहा है ये ऑप्शंस, इसमें क्लिक करेंगे आपको एक डायलॉग बॉक्स मिल जाता है, एंट्रेंस के और ज़्यादा एनिमेशंस यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं। ये कैसे अप्लाई करना है हम यहाँ पे ज़रूर सीखेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले स्लाइड में आप देख सकते हैं मेरा ये टाइटल है, ये मेरा सब टाइटल है और ये मेरा पिक्चर है। तो मैं चाहता हूं कि यहाँ पे सबसे पहले टाइटल इन हो जाए, उसके बाद सब टाइटल इन हो जाए और बाद में पिक्चर इन हो जाए। ये तीनों भी इंट्रांस एनिमेशन में मुझे देने, इन करना है वन बाय वन। तो मैं कौन सा इन करना चाहता हूँ, यहाँ से मैं इन कर सकता हूँ एनिमेशन को। ज़रा ध्यान से समझिए मैं कैसे एनिमेशन दे रहा हूँ। काफ़ी इफेक्टिव प्रेजेंटेशंस यहाँ पे हम बनाने वाले हैं ये सारी चीज़ें सीखकर, इसलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए। मैं अप्लाई कर रहा हूँ फ्लाइन एनिमेशन। अगर मैं फ्लाइन अप्लाई करता हूँ तो ये तुरंत अप्लाई हो जाता है, ये एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पे तुरंत अप्लाई होता है। यहाँ से कोई भी एनिमेशन आप अप्लाई करते हो तो आपको प्रीव्यू भी दिखता है लेकिन अप्लाई भी हो जाता है। यहाँ पे आपको वन करके दिखाई दे रहा है ये एनिमेशन अप्लाई हो रहा है। इसके लिए वैसे यहाँ पे एनिमेशन पेन दिया है, जो एनिमेशन अप्लाई किया है वो देखने के लिए आपको, लेकिन इसका क्या यूज़ होता है और मैं आपको बताऊँगा। फिलहाल आप देखिए, सपोज मैंने फ्लाइन से फ्लोट इन में क्लिक किया तो ये एनिमेशन चेंज होके फ्लोट इन हो गया है। मतलब एक साथ दो एनिमेशन यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहे, चेंज होता है एनिमेशन अगर आप चेंज करते हो तो। ये स्प्लिट इन हो गया, वाइप हो गया। अगर आपको एक ही टेक्स्ट के ऊपर दो एनिमेशन देना है तो यहाँ से आप एक ही दे सकते हैं, आपको उसके लिए दिया है ऐड एनिमेशन। ऐड एनिमेशन में आप क्लिक करोगे और यहाँ से फ्लाइन और फ्लोटिन दोनों साथ में चाहिए, तो यहाँ पे पहले से तो वाइप दिया हमने। सपोज मैं ये काम करता हूँ, इसे पहले फ्लाइन दे देता हूँ, यहाँ पे फ्लाइन आ रहा है, फ्लाइन के बाद आपको इसे और एक चाहिए फ्लोटिन, तो ऐड एनिमेशन से मैंने दे दिया। इस बार मैंने किससे दे दिया था ना, ऐड एनिमेशन। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ध्यान से देखिए, अभी एनिमेशन कितने आ गए, एक और दो, एक और दो, और ये इसके लिए है, ये बॉक्स क्लिक करूँगा, ये बॉक्स ऊपर जा रहा है इसलिए ऊपर आ रहा है ये। अगर आप इसे छोटा करके रखेंगे तो यहाँ पे दिखाई देगा। इस बॉक्स की साइज़ की वजह से वो वैसे आ रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे समझना है कि इसके लिए वो एनिमेशन है वन और टू। अगर ये एनिमेशन आप नहीं चाहते तो इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कीजिए और डायरेक्टली कीबोर्ड से आप डिलीट कर सकते हैं। शॉर्टकट वे बता रहा हूँ, क्लिक और डिलीट। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं कि यहाँ से एनिमेशन हम शॉर्टकट डिलीट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और नो नन एनिमेशन पर क्लिक करते हैं। इतना दूर जाने से अच्छा आप डायरेक्टली इधर क्लिक कीजिए और डिलीट कीजिए, राइट। तो यहाँ पे एनिमेशन डिलीट हो गए। लेकिन आप चाहते हैं डायरेक्टली अप्लाई ना हो, मुझे प्रीव्यू दिखाई दे, तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे मोर एंट्रेंस एनिमेशन या मोर जो भी देना है आपको एम्फेसिस एग्जिट, उसको मोर ऑप्शंस में चले जाइए और यहाँ पे प्रीव्यू इफेक्ट पे चेक रखिए। देखिए प्रीव्यू इफेक्ट ये ऑलरेडी चेक है मेरा, क्योंकि मुझे प्रीव्यू मिलना चाहिए। तो अब मैं देखना चाहता हूँ इसमें से कौन से ज़्यादा एनिमेशंस और कौन से कैसे आ रहे हैं। यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा जब तक मैं ओके बटन नहीं करूँगा तब तक। तो मैं यहाँ पे प्रीव्यू देखूँगा, स्पायरल इन का कैसे आ रहा है, व्हील कैसे आ रहा है, ये विप विप ये अच्छा आ रहा है। देखिए ये ये मुझे पसंद है झंडू बाम के लिए, तो मैंने इसे रख दिया, ओके कर दिया। तो ये एक ही देना है मुझे एंट्रेंस के लिए, और देना तो मैं यहाँ से दे सकता हूँ। और इसके अलावा इफेक्ट भी आ रहे हैं इसको एज अ वन ऑब्जेक्ट। फिलहाल तो ये एज अ वन ऑब्जेक्ट के अलावा इसमें कुछ नहीं है, एक ही एक ही इफेक्ट आ रहा है। इसके अलावा भी इफेक्ट रहते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। इसके लिए क्लिक करते हैं अभी इस टेक्स्ट के लिए, और इसके लिए भी एनिमेशन अप्लाई करते हैं। इसकी साइज़ मैं इस बॉक्स की तरह कम करके रख देता हूँ ऐसे। अब मैंने साइज़ यहाँ पे ऐसे कम कर दिए ताकि एनिमेशन कहाँ पे अप्लाई हो रहा है यहाँ पे दिखाई देगा आपको तुरंत। अब मैं इसे कौन सा एनिमेशन देना चाहता हूँ, इसे भी मैं एंट्रांस ही दूंगा, क्योंकि अगर मैंने इसे गलती से एम्फेसिस दे दिया, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, एम्फेसिस दे दिया तो होगा क्या, मैं आपको स्लाइड का प्रेजेंटेशन करके ही दिखाता हूँ कैसे होगा क्या होगा, समझ में आएगा आपको। मैंने इसको स्पिन दे दिया, तो स्पिन देने के बाद ये ऐसा आ रहा है, तो होगा प्रॉब्लम क्या, अगर मैंने इसको एनिमेशन नहीं दिया है, इसको मैंने दूसरा ही कुछ दे दिया एम्फेसिस, और इसको एंट्रांस दे दिया, तो जब मैं स्लाइड शो प्रेजेंट करूँगा तो यहाँ पे मैं एफ फाइव बटन प्रेस करते आपको दिखाता हूँ। ये मैंने इसका पहले आवाज़ वैसे मैंने म्यूट कर दिया फ़िलहाल, और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि ये पहले ही ये दिख रहा है और ये झंडू बाम बाद में आ रहा है। मतलब आपको क्या होगा कि आपने इनको एनिमेशन दिया ही नहीं है और इसको दे दिया, इसकी वजह से ये बाद में आ रहा है, तो इसको एनिमेशन दिया वो एम्फेसिस दे दिया, इंटरेस्ट दिया नहीं, इसका एनिमेशन बाद में होगा और ये टेक्स्ट पहले से वहाँ पे रहेगा, तो वो थोड़ा सा और लगेगा। स्लाइड पूरी ब्लैंक रहनी चाहिए, फिर वन बाय वन करके, मतलब पहला टाइटल, फिर सब टाइटल, फिर इमेज, ऐसा आना चाहिए, राइट। तो इसी के लिए ये सारी चीज़ें करनी है। तो इसके लिए मैं ये एनिमेशन नहीं दूंगा, ये क्लिक करके मैं डिलीट कर सकता हूँ, या फिर इसके ऊपर क्लिक करके मैं डायरेक्टली ये ग्रीन वाला, ये फिर जूम दिख रहा है ना, ये वाला एनिमेशन देता हूँ। जूम, ये ग्रीन वाला इंट्रांस एनिमेशन याद रखना है, ग्रीन इंट्रांस, और ये जो थोड़ा सा ऑरेंज टाइप येलोइश दिख रहा है ना, ये है एम्फेसिस, और ये जो ज़्यादा सा रेडिश दिख रहा है वो आपको दिख रहा है एग्जिट, और नीचे ये तो आपको पता है सब मोशन पाथ से। तो यहाँ पे मैंने एंट्रेंस इसको जूम दे दिया और इसको भी मैं कुछ और एनिमेशन दूंगा, यहाँ पे ग्रो एंड टर्न देता हूँ इसको। अब आप इसे एफ आई करके आराम से देख सकते हैं कि इसका एनिमेशन आया कैसे है। चलिए कर्टन ओपन होगा, कि चेक ओपन नाउ झंडू बाम, एक बाम तीन काम, और यहाँ पे आ रहा है आपका इमेज राइट ये थोड़ा सा फास्ट हो रहा है क्योंकि हमने वैसे भी स्लाइड का टाइमिंग स्लो रखा है। और टाइमिंग ज़्यादा बढ़ाएंगे तो वहाँ पे फास्ट नहीं होगा, स्लो ही होगा। आपको मुझे ये समझाना है कि एनिमेशन कैसे अप्लाई करना है, राइट। तो ये एनिमेशन एंट्रेंस के मैंने तीनों भी दे दिए। सेकेंड स्लाइड पे आप कौन सा एनिमेशन देना चाहते हैं वो आपके ऊपर है, यहाँ पे क्लिक कीजिए। इसमें आपको फीचर्स के लिए देना है एंट्रेंस का एनिमेशन, फ्लोट इन देना है फीचर्स, इसके लिए कौन सा देना है क्लिक कीजिए ग्रो एंड टर्न। अगर मैं ग्रो एंड टर्न कर रहा हूँ तो एक ही के ऊपर अप्लाई हुआ क्योंकि कर्सर इधर था, तो मैं इसको एक साथ सिलेक्ट करता हूँ, अभी ग्रो एंड टर्न करूँगा। Now let's have look this. लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है अभी वन टू टू ऐसा हो रहा है ना, तो ये एनिमेशंस को ऐसा डिलीट कर दो। अगर ऐसा हो गया, पहले से मेरे से गलती हो गई थी, एक ही सिलेक्ट हो गया था इसलिए ऐसा हो गया, तो डिलीट करो और इसके बॉर्डर पे क्लिक करो, बॉर्डर पे, बॉर्डर पे क्लिक करो, क्योंकि मैंने सिलेक्ट किया तो इंडिविजुअल अप्लाई हुआ। अब मैं बॉर्डर पे क्लिक करता हूँ, ये ज़रा बॉक्स की साइज़ में कम कर देता हूँ और मैं यहाँ पे ग्रो एंड टर्न अप्लाई करता हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, बॉर्डर पे अप्लाई किया तो वन बाय वन यहाँ पे एनिमेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, टू थ्री फोर है ना, वन बाय वन। अगर आप चाहती है तीनों भी एक साथ आए तो यहाँ पे क्लिक करो इफेक्ट ऑप्शन में ऑल एट वंस, देखिए तीनों भी एक साथ all at once, right. Effect option में यहाँ पे एज अ वन ऑब्जेक्ट एक साथ, ऑल एट वंस में क्या फ़र्क है दिखाई दे रहा है, एज अ वन ऑब्जेक्ट में क्या फ़र्क है ये इफेक्ट में देखिए, और एज बाय पैराग्राफ में क्या फ़र्क है, ये आपको यहाँ पे समझना है इफेक्ट ऑप्शंस के अंदर। ये इफेक्ट ऑप्शंस में ज़रा नोटिस कीजिए, ये भी बहुत ज़रूरी होता है आपको एनिमेशन देने के लिए। ये बहुत सारी चीज़ें होती है जो लोग नहीं जानते हैं, जो अप्लाई नहीं करना जानते हैं कि हम पैराग्राफ के अंदर जो सेंटेंसेस है इसे वन बाय वन करके भी ला सकते हैं इस ऑप्शन से, बाय पैराग्राफ ऑप्शन से, इसे ऑल एट वंस भी ला सकते हैं, एज वन ऑब्जेक्ट भी ला सकते हैं। तो एंट्रेंस एनिमेशन अप्लाई करने के तरीके मैंने बताया और इसको leave as a one object कैसे करना है। अच्छा, अगर मैंने इसमें एंट्रेंस अप्लाई किया लेकिन मैं साथ में ये चाहता हूँ कि ये मैं रिपीट करना हूँ, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ लोगों को, तो ये दोबारा एनिमेट हो, तो दोबारा एनिमेट हो, इसके ऊपर दूसरा एनिमेशन अप्लाई करना है, तो आप यहाँ से बिल्कुल नहीं करेंगे, यहाँ से आपको एंट्रेंस ही देना है लेकिन यहाँ से नहीं करेंगे क्योंकि ये हट जाएगा अगर आपने यहाँ से एंट्रेंस दिया तो। तो मैंने आपको बताया था ऐड एनिमेशन में जाइए और यहाँ से आपको जो चाहिए वो दे दीजिए। यहाँ पे टीटर है, टीटर, यो टीटर, वो उड़ता तीतर नहीं, ये टीटर है, मतलब वैसे ही कुछ आप बोलो। स्पिन ले लो, ग्रो एंड श्रिंक ले लो, अलग अलग है, लेकिन इसका प्रीव्यू नहीं दिख रहा है, तो आपको आइडिया मैंने बताई है। मोर एंट्रेंस या मोर एम्फेसिस, मोर एम्फेसिस फिलहाल दे रहे हैं, एम्फेसिस में जाते हैं और यहाँ से आपको मिलेगा इसका प्रीव्यू। जैसे इसको बोल्ड फ्लैश करना है, जैसे इसको यहाँ पे देखिए बोल्ड फ्लैश कुछ दिखाई दे रहा है, बोल्ड फ्लैश से क्या हो रहा है, एक एक बोल्ड हो रहा है। वाह इंटरेस्टिंग। ये चाहिए तो ले सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है इतना अच्छा ये ये ठीक है, या फिर ये वेव वाला बहुत इंटरेस्टिंग है। ओ ये एक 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 ऑब्जेक्ट के लिए आ रहा है, मैं इसे ठीक करा लूँगा, लेकिन ऐसा एक एक करेगा तो ये चंदन उड़ते जाएगा, फिर के उड़ेगा, फिर गुनो उड़ेगा, you know गुनो। ओके, गुनों से अलग अलग हो गया है, गुनों से एक साथ चाहिए ऐसे, तो यहाँ पे हम करेक्ट कर लेते हैं, वो गुनों से कैसा अलग अलग लग रहा है। अब मैं करूँगा क्या, मैंने इसे क्लिक किया और इफेक्ट ऑप्शन में इसे भी हम करेंगे क्या, as a one object. As a one object में क्या होगा, देखिए टिंग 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 टिंग, वाह इंटरेस्टिंग है ना। तो आप यहाँ पे जैसे आपको ऑल एट वंस करना है तो ऑल एट वंस में कैसे होगा, तीनों के तीनों एक साथ। बाय पैराग्राफ करना है तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक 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 होगा, ये एक एक लाइन उड़ती जाएगी। वाह वाह, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग presentation है, देखे देखिएगा दोस्तों, बहुत मज़ा आता है इन एनिमेशंस को करके, आपको काफ़ी मज़ा आ जाएगा अगर आप PowerPoint पहली बार सीख रहे हो। वैसे ये Beginners के लिए तो आप पहली बार ही सीख रहे होंगे, मैं क्यों बार बार बता रहा हूँ कि पहली बार सीख रहे हो क्या। ओके, यहाँ पे आप ऐसे ही ये सारे animation यूज़ करके देखेंगे, उम्मीद है मुझे। मैं आपको बस यहाँ पे अभी एग्जिट दिखाना चाहता हूँ कि एग्जिट होता क्या है। एग्जिट कहाँ पे दिखाऊँ, मैं इसके ऊपर दिखाता हूँ। चलिए एग्जिट, जैसे मैं यहाँ पे इमेज दे रहा हूँ, इमेज के लिए कुछ animation नहीं देना है, लेकिन ये बोल के हो गया तो ये एग्जिट होना चाहिए, बस इमेज दिखना चाहिए। लेकिन पहले तो ये एंट्री वाला देंगे हम इसे, मतलब यहाँ पे हम इसे एंट्री देंगे। कैसे एंट्री करेंगे इसकी, फ्लोट इन, ऐसे एंट्री करेंगे, ये बोल रहा है। और ये बोलने के बाद इसका ख़त्म हो गया बोल के, तो ये एग्जिट होना चाहिए। तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ऐड animation में मोर एग्जिट में जाएंगे, मोर एग्जिट, और एग्जिट कौन से टाइप का देना है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऐसा गायब करना है उसको, ऐसा गायब करना है, ऐसा गायब करना है, जैसा भी गायब करना है आप उसे गायब कर सकते हैं। फ्लोट इन, फ्लोट आउट वगैरह ये लिखते हैं, फ्लोट अप, ओके ओके कर देते हैं। Now let's have look this. मुझे इसी स्लाइड का presentation देखना है। अभी देखिए, अब यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है प्रीव्यू, प्रीव्यू करके ऑप्शन है, यहाँ से आप इसे प्रीव्यू करके देख सकते हैं। प्रीव्यू पे क्लिक करके प्रीव्यू पे क्लिक कीजिए, प्रीव्यू आपको मिल जाएगा, राइट। तो इस तरह से आपको प्रीव्यू मिल रहा है। मतलब ये तुरंत क्यों गायब हो रहा है, क्योंकि मैंने एक साथ दोनों भी animation दे दिए। ये सेकंड वाले को डिलीट करो, इसका पहला वाला हमने दे दिया है, सेकंड वाला जो था एग्जिट का डिलीट किया, इसको भी पहला animation दीजिए। अभी आप यहाँ पे इसे देते ग्रो एंड टर्न, ये वाला देते हैं, ओके। अब इसे एग्जिट करते हैं, देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं, ऐड animation में जाते हैं, मोर एग्जिट और जूम वाला करते हैं, ये वाला एग्जिट करते हैं, जूम वाला देखिए कैसा आ रहा है, ज़रा चेक करते हैं, जूम है क्या, है ना, कैसा आ रहा है, ओके। इसको भी एग्जिट करते हैं, इसको क्लिक कीजिए, ऐड animation, मोर एग्जिट और फ्लोट वाला देते हैं इसको, आपको जो चाहिए वो दे सकते हैं। अब इसको प्रीव्यू करके आप यहाँ से देख सकते हैं, या फिर इसी स्लाइड को खाली पूरे presentation में देखना है तो स्लाइड शो में यहाँ पे एक ऑप्शन है स्लाइड शो के अंदर, फ्रॉम बिगिनिंग फ्रॉम करंट, कौन सा करना है, फ्रॉम करंट करना है या बिगिनिंग? बिगिनिंग मतलब स्टार्टिंग से चालू होगा, नहीं करना है, एफ फाइव करेंगे, वैसे भी एफ फाइव बटन प्रेस करते हैं ना तो बिगिनिंग से होता है। तो हम यहाँ पे फ्रॉम करंट करना चाहते हैं, फ्रॉम करंट स्लाइड। अभी देखिए राइट। तो अभी मुझे ये समझाने की ज़रूरत नहीं है कि animation कैसे हुआ, एग्जिट क्या हुआ। एग्जिट वैसे फास्ट क्यों हो रहा है मैंने आपको पहले ही बताया, क्योंकि हमने वहाँ पे स्लाइड का टाइमिंग कम रखा है इसलिए फास्ट हो रहा है। ये स्लो भी आ सकता है। आप इसको देने के बाद बहुत सारे और भी एंट्रेंस दे सकते हैं, फिर इसे एग्जिट दे सकते हैं। तो ये animation tab का यूज़ मैंने यहाँ पे बता दिया आपको कैसे करना है animation tab. लेकिन animation tab में इतना ही नहीं दोस्तों, animation tab में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, वो है animation पेन। यहाँ पे ये सारी चीज़ें लोग नहीं जानते कि animation पेन को कैसे यूज़ किया जाता है, animation को ट्रिगर कैसे किया जाता है, ये यहाँ पे देखना है हमें animation पेन के जरिए। और animation पेंटर भी है। animation पेंटर काम क्या करता है, इसमें जो animation दिए हुए वो कॉपी करके दूसरे पे अप्लाई करेगा। यस, वही करेगा ये। आपको मैं दिखा देता हूँ सिंपली। यहाँ पे कौन सा animation दिया है, फ्लोटिंग। अगर मैं इसको animation पेंटर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, इस लाइन के ऊपर, तो यहाँ पे ये फ्लोटिंग हो चुका है। अभी देखिए इसका animation निकल गया पहले वाला और इसमें फ्लोटिंग आ गया क्योंकि मैंने इसका animation कॉपी किया। आपको फॉर्मेट पेंटर याद है क्या दोस्तों, वर्ड और एक्सेल में फॉर्मेट पेंटर होता है जिससे एक फॉर्मेटिंग हम दूसरे के ऊपर कॉपी पेस्ट करते हैं, यानी कि एक फॉर्मेटिंग हम कॉपी करते हैं और दूसरे के ऊपर वही फॉर्मेटिंग हमें अप्लाई करना है, तो फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करते हैं, जो कि मैंने एक्सेल फॉर Beginners के लिए जो Video बनाया था ना मैंने दो घंटे का, उसमें बताया है। वैसे ये animation पेंटर है, यहाँ का animation यहाँ पे मैंने पेश किया। वैसे मैं कंट्रोल जेड कर देता हूँ, मुझे नहीं करना है, लेकिन animation पेंटर का काम यह है कि आपको बार बार वो animation रिपीट अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं, बस इसके ऊपर जो animation दिया है animation पेंटर पे क्लिक करो और फिर यहाँ पे लाके क्लिक करो, उसके ऊपर ये अप्लाई होगा। देखिए इसके ऊपर का पूरा animation निकल गया और ये फ्लोटिंग वाला अप्लाई हो गया क्योंकि इसको फ्लोटिंग है, राइट। तो एक animation कॉपी होकर दूसरे पे अप्लाई करना है animation पेंटर। और यहाँ पे क्या करना है, animation पेन क्यों लाया मैंने, राइट साइड में आपको animation पेन दिखाई दे रहा है। ये animation पेन इसीलिए लाया क्योंकि हम एक्शन कर सकते हैं कि ये और ये साथ में आ जाए, ये दोनों अलग अलग आ रहे हैं ना, तो ये और ये animation मैंने अलग अलग दिए, लेकिन दोनों animation साथ में आने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक एरो आता है, एरो, और इसमें आता है कि आपको कौन सा एक्शन करना है। ये स्टार्ट ऑन क्लिक है, स्टार्ट विथ प्रीवियस है, स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस है। सो स्टार्ट विथ प्रीवियस अगर आप करते हो तो होता क्या है, ज़रा इसे प्ले करके देखते हैं हम लोग। अब ध्यान से देखिए क्या होगा यहाँ पे। ये पहली स्लाइड तो चलने दीजिए, मैंने स्टार्टिंग से प्ले किया, लेकिन सेकेंड स्लाइड पे ज़रा ध्यान दीजिए, वो दोनों साथ में आ रहे हैं, राइट। तो ये स्टार्ट विथ प्रीवियस क्या काम कर रहा है समझ में आया ना आपको। Start with previous animation pane से होता है, और animation पेन बहुत काम की चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जब आपको इफेक्टिव presentation बनाना है। अच्छा, इस animation से रिलेटेड मतलब एक्सेल का डेटा PowerPoint में लेके एक इफेक्टिव presentation कैसे बनाते हैं, इसके लिए यहाँ पे आप डेमो देख सकते हैं कि ये presentation मैंने एक्सेल के डेटा पे कैसे बनाया है। यहाँ पे मैं बस आपको डेमो दिखा रहा हूँ कि ये presentation मैंने ये animation पेन को यूज़ करके बनाया है।
तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक्सेल की शीट के अंदर का कुछ डेटा मैं यहाँ पे पर्टिकुलर हाईलाइट करके आपको दिखाऊंगा अभी। मतलब यहाँ पे आपको दिख रहा है एक पोर्शन का डेटा हाईलाइट हो रहा है, फिर दूसरे पोर्शन का, फिर तीसरे पोर्शन का, और ये मैंने PowerPoint में बनाया है। जी हाँ, एक्सेल का डेटा PowerPoint में लेके कैसे अमेजिंग presentation या चार्ट कैसे हाईलाइट कर सकते हैं, ऐसे अलग अलग ये एनिमेशंस कैसे करने हैं, इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने एक Video बनाया जिसका लिंक आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन दूंगा। ज़रूर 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 इस Video को ज़रा देख लीजिएगा। ये presentation मैंने कैसे बनाया है एक्सेल टू PowerPoint. लोगों को इंप्रेस करने के लिए आपको इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी और इसीलिए आप वो presentation ज़रूर देख लेना कि ये animation पेन का रोल क्या है, आखिरकार animation पेन किसके लिए कैसे यूज़ किया जाता है। उसके साथ भी animation कितना डिले होना चाहिए, मतलब animation स्टार्ट होता है, जैसे हम PowerPoint स्लाइड चालू करते हैं तो ड्यूरेशन यहाँ पे आया है, कितनी देर तक चलना चाहिए animation स्लो चलेगा और कितने लेट आना चाहिए। यहाँ पे आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं कि ये एक सेकंड के बाद आना चाहिए, पच्चीस सेकेंड, एक सेकेंड, दो सेकेंड, ऐसा आप यहाँ पे टाइमिंग दे सकते हैं, लिख के भी दे सकते हैं यहाँ पे। तो टाइमिंग एक सेकेंड के बाद animation चालू होगा, एक सेकेंड डिले हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे animation tab में आती है। ये animation tab था। डिज़ाइन transition animation हमने कवर कर लिया है। PowerPoint का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे हमने इसमें कवर कर लिया है। आगे भी बहुत कुछ है दोस्तों, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अगर आपको सीरीज़ में कोर्स सीखने हैं तो फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ, टैली, इनके लिए मैंने एक चैनल बनाया जिसका नाम है रियल tutorial. ज़रूर एक बार विजिट कीजिए, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। एक बार विजिट करके देखिएगा, वहाँ पे अमेजिंग आपको tutorial मिलेंगे, ढेर सारे tutorial मिलेंगे, ज़रा चेक कीजिएगा। सीरियली tutorial देखने के लिए बस इस चैनल पे जाके यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक कीजिए और प्लेलिस्ट के अंदर आपको रियल tutorial में सारे प्लेलिस्ट मिलेंगे और स्टेप बाय स्टेप आप सीखेंगे तो आप एक्सपर्ट बनते जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अब आगे के टॉपिक की ओर। तो चलिए एक और टैब यहाँ पे हम PowerPoint के अंदर देखने वाले हैं जिसका नाम है स्लाइड शो, जो कि आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। अब ये स्लाइड शो कैसे काम करेगा, इसमें कौन से इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको जानने के लिए रहेंगे, ये तो अभी हम देखने वाले हैं। तो अगर सबसे पहले मैं यहाँ पे फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सबसे पहली स्लाइड से presentation स्टार्ट होगा। पहली स्लाइड के बाद दूसरी, तीसरी, ऐसी ऑटोमेटिकली स्लाइड आती जाएगी। तो बिगिनिंग मतलब आपको समझ में आएगा होता क्या है। लेकिन अगर आपका सिलेक्शन तीन नंबर स्लाइड पे, यानी कि आपने यहाँ पे तीन नंबर स्लाइड को सिलेक्ट किया और आप चाहते हैं यहाँ से presentation कंटिन्यू करना, तो आपको बस यहाँ पे करना है फ्रॉम करंट स्लाइड, यानी कि अभी का जो presentation है बिगिनिंग से नहीं स्टार्ट होगा, फ्रॉम करंट स्लाइड से होगा। दिखाई दे रहा है। चलिए मैं फ्रॉम करंट स्लाइड पे क्लिक कर देता हूँ और आपको दिखाई दे रहा है ये तीन नंबर स्लाइड से मेरा presentation स्टार्ट हो गया है। इसके बाद तीन नंबर के बाद चार आएगी, चार के बाद पाँच आएगी और आगे कंटिन्यू आती रहेगी। आगे कंटिन्यू मतलब पाँच के बाद तो कुछ है ही नहीं, लेकिन फिर से वन स्टार्ट होगी क्योंकि हमने उसे सेटअप किया। याद है ना सेटअप शो दोस्तों? ओके, तो यहाँ पे अगला ऑप्शन है प्रेजेंट ऑनलाइन। इससे क्या होगा मैं सिंपली आपको बता देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करना है, ऑफिस presentation सर्विस है। जी हाँ, यहाँ पे आप आपका presentation ऑनलाइन शो कर सकते हैं, यानी कि आपके इस कंप्यूटर में जो presentation रन हो रहा है, आप चाहते हैं कि अलग अलग कंप्यूटर पे दिखाई दे, आपके ऑफिसेस में है या फिर अलग लोकेशन पे भी है, जैसे आपके पूना में कोई ब्रांच है या फिर कोई नागपुर में ब्रांच है, वहाँ पे रन हो जाए तो उसके लिए आप ये कर सकते हैं। और सामने वाला ये इसे डाउनलोड भी कर पाए जो presentation आपका देख रहा है। Enable remote viewers to download this presentation, ये भी चेक कीजिए। यहाँ पे कनेक्ट करना होगा, यहाँ पे कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा कुछ टाइम लेगा और ये प्रोसेसिंग होगा। और जैसे ही ये प्रोसेसिंग होगा इसके बाद आपको एक लिंक मिलेगी, जो लिंक आप जिसके भी साथ शेयर करोगे वो डायरेक्टली आपका presentation देख पाएगा। लेकिन जब आप यहाँ पे F5 करके उसे रन करोगे तो याद रखिए, जब आप F5 करके इस presentation को अपने कंप्यूटर पे स्टार्ट करोगे तो साइमल्टेनियसली जो लिंक आप उसको देने वाले उस पर भी यहाँ पे वो presentation चलेगा। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है प्रिपेयर ऑनलाइन presentation, और ये कंप्लीट होने के बाद आपको मिलेगा इस तरह से लिंक, और इस लिंक को आपको शेयर करना है आपके फ्रेंड के साथ। और यहाँ पे बाद में आपको स्टार्ट presentation क्लिक करना है, और जैसे आप लिंक शेयर करोगे वो लिंक अगर अपना फ्रेंड एक्सेस करता है, मैं यहाँ पे मेरे ब्राउजर में दिखा रहा हूँ गूगल क्रोम में एक्सेस करके आपको। और जैसे आप यहाँ पे स्टार्ट presentation करोगे तो यहाँ पे जो स्टार्ट presentation करोगे वैसे ही उस साइमल्टेनियसली presentation चलेगा। दोस्तों इंटरेस्टिंग है, ये एक बार करके देख लीजिएगा, ट्राई कीजिएगा ज़रूरी से। तो फिलहाल अभी हम आगे बढ़ते हैं। प्रेजेंट ऑनलाइन क्या है ये तो मैंने आपको बता दिया। कस्टम स्लाइड शो क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। कस्टम स्लाइड शो यहाँ पे आ रहा है कस्टम शोज, क्लिक कीजिए कस्टम शोज पे। जैसे आप क्लिक करोगे एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है, छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा, और यहाँ पे न्यू बटन पे क्लिक करना है। न्यू बटन पे यहाँ पे आपकी सभी स्लाइड्स दिखाई दे रही, पांचों स्लाइड्स दिखाई दे रही, Zandu Balm features, prices and people review, thank you for watching. इसमें मैं दे रहा हूँ कि मुझे तीन स्लाइड का presentation बनाना है। इसे हम बनाते हैं शॉर्ट PPT, इसका नाम देते हैं शॉर्ट PPT. तो एक कस्टम शो मैं कर रहा हूँ शॉर्ट PPT, जिसके अंदर मैं कुछ पर्टिकुलर स्लाइड्स यहाँ पे लूँगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा है झंडू बाम फीचर्स और प्राइसेस है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसमें से कुछ स्लाइड्स लेता हूँ, जैसे मैंने झंडू बाम की ली, प्राइसेस वाली ली और थैंक यू वाली ली। ये तीन स्लाइड ऐड कर दी मैंने यहाँ पे साइड में ही दिखाई दे रहा है। हमारा जो presentation अभी ये तीन स्लाइड का ही बनेगा। ओके कीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ये presentation का नाम आ चुका है जिसका नाम है शॉर्ट PPT. और मैं अगर इसे शो करूँगा तो एक नंबर स्लाइड दिखाई देगी। मैं डायरेक्ट फास्ट कर रहा हूँ, डाउन एरो प्रेस करके यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड ले रहा हूँ। अब ये तीन नंबर की आ रही है और डायरेक्टली पाँच नंबर की। ये तीन ही स्लाइड का अलग सा presentation हमने बनाया है जिसका नाम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है शॉर्ट PPT करके कस्टम व्यूज़ में। यानी कि कस्टम व्यूज़ में जाकर ऐसे आप अपने ही स्लाइड में से कुछ स्लाइड, अलग-अलग स्लाइड, मतलब कुछ स्लाइड पिक करके नया कस्टम शो बना सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप इस कस्टम शो को एडिट करना चाहते हो तो एडिट भी है, नया बनाना है तो और वहाँ पे न्यू ऑप्शंस भी है। तो ऐसे अलग-अलग आप शो बना के अपने पूरे presentation में से कुछ स्लाइड को अलग से दिखाने के लिए कस्टम शो ये ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अगर है वही presentation में आपको कुछ स्लाइड हाइड करनी है तो यहाँ पे दिया है ना ऑप्शन दोस्तों, ये है हाइड स्लाइड। यहाँ पे क्लिक कीजिए, हाइड हो जाएगा। सपोज मैंने दो नंबर स्लाइड को हाइड कर दिया तो इसमें कुछ चेंजेस नजर आएंगे, आपको दिखाई दे रहा है ये दो नंबर की स्लाइड presentation से एक्सक्लूड हो गई है, डिलीट नहीं की है, हाइड की है। अगर आप यह प्ले करोगे तो आपको एक नंबर तो स्लाइड दिखाई देगी, लेकिन दो नंबर नहीं, डायरेक्ट दो के बाद तीन आएगी, है ना, मतलब दो दिखाई नहीं देगी, दो एक के बाद डायरेक्ट तीन आ जाएगी, क्योंकि दो नंबर को मैंने हाइड किया है। हाइड करना राइट क्लिक करके भी आप कर सकते हैं हाइड, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। यहाँ पे हाइड साइड ऑप्शन है जो हम आगे देखने वाले और अभी देख लिया हमने उसको, राइट। तो हाइड स्लाइड तो आपको समझ में आया होगा। सेटअप स्लाइड में मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एक ऑप्शन है जो कि लूप कंटिन्यूस अनटिल एस्केप, ये है, ये आपको रखना है। और इसके अलावा यहाँ पे कुछ और ऑप्शन है कि कस्टम शोज़ में आप क्या कर सकते हैं, सभी स्लाइड दिखानी है या कस्टम शोज़ ही प्ले करना है, हमेशा कस्टम शो प्ले होना चाहिए तो यहाँ पे कस्टम शो को टिक रखो, नहीं हमें ऑल स्लाइड देखनी है या फिर हम कुछ पर्टिकुलर रेंज में प्ले करना चाहते हैं, ये भी ऑप्शन है। Presented by speaker full screen पे प्रेजेंट करना है, विंडो में प्रेजेंट करना है, ये अलग अलग है, क्लिक करके देखिए, बस छोटे छोटे ऑप्शन है। और ये डिसेबल हार्डवेयर ग्राफिक्स एक्सेलरेशन अगर ये ऑन रखा तो आपके animation शायद वो दिखने के चांसेस कभी-कभी नहीं होते किसी किसी कंप्यूटर में, तो ये disable hardware graphics acceleration on करना रहता है आपको अगर आपका animation नहीं दिखाई दे रहा है तो। अगर आपका ट्रांजिशंस वगैरह नहीं दिख रहा है तो इसे ये चेक करके रखिएगा। शो विदाउट animation करना है, शो विदाउट नरेशन करना है, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे। animation बंद कर देने, मतलब जितने भी animation है उसके बिना आपको स्लाइड्स देखनी है तो ये ऑप्शन यहाँ पे चेक रखो। ये basic सेटिंग्स है जो आप यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ पे आता है राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है मल्टीपल मॉनिटर्स। अगर मेरे पास एक से ज़्यादा मॉनिटर कनेक्टेड है, मैंने इसके बारे में बताया कि एक से ज़्यादा मॉनिटर हम अपने कंप्यूटर को या लैपटॉप को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, उसके लिए ऑलरेडी Video मैंने बना दिया है। और F4 button press करके, मतलब मेरा डेल का लैपटॉप है इसलिए F4 button press करके किस तरह से हम एक ही लैपटॉप पे दो एप्लीकेशन चला सकते हैं, एक ही लैपटॉप पे दो एप्लीकेशन दो अलग-अलग स्क्रीन पे, अगर आपके पास एक्सटर्नल एक्स्ट्रा मॉनिटर है तो, मल्टीपल मॉनिटर है तो, तो उसके लिए Video ऑलरेडी बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आपके सामने भी उस Video का यहाँ पे दिखाई दे रहा है आइकॉन वगैरह, तो ये Video ज़रूर देखिएगा, ये आपके PowerPoint में भी बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। PowerPoint में किस तरह से presentation आएगा, यहाँ पे भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उसके लिए कि आपको ये मॉनिटर कौन सा सेट करना है, ये हम इसको प्राइमरी सेट करेंगे। और यहाँ पे अगर हम अलग एक मॉनिटर कनेक्ट करते हैं तो उसे हम सेकेंडरी presentation देंगे, यहाँ पे हम सेकेंडरी देंगे तो कैसे दिखाई देता है, यहाँ पे आपको और यू दिखाता हूँ मैं, एक रिकॉर्ड करके मैंने शूट करके रखा है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक साइड में मैंने ये PowerPoint प्रेजेंटेशन का प्राइमरी मॉनिटर रखा है और दूसरी जगह मैंने खाली जो दूसरा मॉनिटर मॉनिटर टू कनेक्ट किया है उसके ऊपर स्लाइड शो किया है। जैसे मैं एफ फाइव बटन प्रेस करूँगा तो मेरे प्राइमरी मॉनिटर के ऊपर यानी लैपटॉप के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है कि ये स्लाइड का presentation कैसे आ रहा है। यहाँ पे मैं कोई भी स्लाइड्स यहाँ पे जज कर सकता हूँ, चेक कर सकता हूँ यहाँ से। और राइट साइड में जो मॉनिटर मैंने ये लिया है जिसमें presentation दिखाई दे रहा है, मैंने एक्सटर्नल मॉनिटर कनेक्ट किया तो उसमें डायरेक्टली presentation दिखाई दे रहा है। तो स्लाइड के ऊपर मैं कंट्रोल करूँगा इससे, क्योंकि मैंने उसको प्रेजेंटर व्यू रखा है और प्रेजेंटर व्यू यूज़ करने से बहुत बेनिफिट होता है। जब आप बिजनेस में स्लाइड प्रेजेंट करो तो आपको नेक्स्ट स्लाइड पहले से पता चलेगी प्रेजेंटर व्यू की मदद से, राइट। यहाँ पे आपको सामने दिखाई भी दे रहा है, एक छोटा व्यू आ रहा है इस presentation का और एक फुल स्क्रीन व्यू आ रहा है। दरअसल अगर आप एक ही मॉनिटर यूज़ करते हो तो ये फैसिलिटी आपको नहीं मिलती है, ये दो मॉनिटर के लिए होता है। और दो मॉनिटर कनेक्ट करने के लिए क्या करना है वो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी, उस Video को ज़रूर देख लेना, क्योंकि आपको एक्सपर्ट बनना है तो मेरे वीडियोस देखने पड़ेंगे। और मैंने ढेर सारे Video बनाए अलग अलग टॉपिक पे, जो कि अभी आपको ये ज़रूरी है सीखना। इसके बाद यहाँ पे आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे, rehearsal timing and record slide show, play narration, use timing, show medias, ये सब ऑन रखो, यहाँ पे चेक ही रखो। हम करते हैं रिहर्सल टाइमिंग। चलिए हम रिहर्सल करते हैं। इससे होता क्या है, अब हमारा presentation चालू है, यहाँ पे ये रेडीमेड animation दिया था मैंने, इसीलिए ये चालू है। लेकिन मैं क्या करना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो झंडू बाम टेक्स्ट आ रहा है, मैं कितने टाइम के बाद आना, यहाँ पे देखो टाइम ऊपर रिकॉर्ड होते जा रहा है। आप डाउन एरो प्रेस करो, 10 या 11 सेकेंड के बाद वो आना चाहिए, आपको लगता है तो वो 10-11 सेकेंड के बाद आ गया। अभी इसका नेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है वो 17 सेकेंड के बाद आएगा, मतलब 17 सेकेंड के बाद, ये कभी आएगा 20। आप एरो प्रेस करके इसके कंट्रोल्स को मतलब सेट कर सकते हो और यहाँ पे टाइमिंग रिकॉर्ड होगा, सेकेंड स्लाइड का टाइमिंग अभी हो रहा है और ओवरऑल टाइमिंग का भी यहाँ पे दिख रहा है, ओवरऑल स्लाइड का टाइमिंग कितना है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ज़रा देखिए राइट, यहाँ पे देखिए ये सब रिकॉर्ड होते जा रहा है। टोटल स्लाइड का टाइमिंग कितना लग रहा है, उसके अंदर जो एनिमेशंस आने वाले, कौन से सेकेंड्स पे आने वाले, ये सारा हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसको रिहर्सल, हम रिहर्सल कर रहे हैं, ये करना क्यों है मैं आपको बता देता हूँ। अभी ये हो गया मेरा स्लाइड, एस्केप करूँगा मैं, यहाँ पे वो पूछ रहा है टोटल टाइमिंग 43 सेकेंड्स हो गया, येस। तो ये सभी स्लाइड को मैंने 43 सेकेंड्स टाइमिंग दे दिया है, ये टोटल स्लाइड को। ये क्यों किया रिहर्सल, यानी कि कल मुझे presentation देना है लेकिन तभी मेरे पास रिमोट कंट्रोल अवेलेबल नहीं रहेगा स्लाइड को चेंज करने के लिए, राइट। स्लाइड को चेंज करने के लिए वैसे रिमोट रहता है जो प्रेजेंटर करने वाला है, मीटिंग लेने वाला है उसके हाथ में, लेकिन नहीं है तो ऑटोमेटिक स्लाइड बदलनी चाहिए। इसलिए हम रिहर्स करेंगे, रिहर्सल करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे कि कौन सी स्लाइड कितने सेकेंड्स के बाद बदलनी चाहिए और रिहर्सल करते वक्त जो टाइमिंग रिकॉर्ड होगा वही टाइमिंग इस स्लाइड के लिए रहेगा। ये टाइमिंग अगर देखना है, व्यू में जाओ और स्लाइड सॉर्टर नाम के ये जो व्यू ऑप्शन है इस पर क्लिक करो, सभी स्लाइड आपको स्मॉल व्यू में दिखाई देगी और यहाँ पे आपको हर एक का टाइमिंग पता चलेगा जो हमने दिया था। इसका 22 सेकेंड है, दिखाई दे रहा है नीचे 22 सेकेंड अलग अलग है, सबका 10, इसका 10 सेकेंड है, थर्ड वाले का 2 सेकेंड्स, इसका 9 सेकेंड्स, 1 सेकेंड्स। तो ये टाइमिंग यहाँ पे जो रिहर्सल में हमने रखा था वही आ रहा है। व्यू में स्लाइड सॉर्टर, स्लाइड सॉर्टर यानी कि स्लाइड को छोटे व्यू में दिखाई देना। फिलहाल तो नॉर्मल व्यू में दिखा देता हूँ स्लाइड को दोबारा मैं यहाँ पे। आपको ये जो ऑप्शन है थोड़े से advance लग रहे होंगे लेकिन ये बहुत काम के हैं। PowerPoint को डिटेल में सीखना है तो इन चीज़ों का नॉलेज होना ही चाहिए कि रिहर्सल टाइमिंग होता क्या है। हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, रिहर्सल कर रहे हैं और रिहर्सल करते वक्त उस स्लाइड के अंदर के जो कंटेंट है उसे प्रेजेंट करने के लिए कितना टाइम लग रहा है ये रिकॉर्ड होते जाएगा रिहर्सल टाइमिंग में। वैसे रिकॉर्ड शो करता है, अगर आप स्टार्ट रिकॉर्डिंग फ्रॉम बिगिनिंग करेंगे तो वही हो रहा है, स्टार्ट रिकॉर्डिंग करेंगे हम तो ये वही टाइमिंग रिकॉर्ड करेगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पहले तो ये transition के लिए नहीं आएगा, लेकिन आप जैसे एरो की प्रेस करोगे तो यहाँ पे वैसे भी नेक्स्ट टेक्स्ट आएगा। तो ये होने के बाद फिर आप चाहते हैं कि यहाँ पे कुछ सेकेंड्स के बाद यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट टेक्स्ट आ जाए तो 22 सेकेंड हो गए नेक्स्ट टेक्स्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, फिर नेक्स्ट ये शेप आना चाहिए। तो ऐसा मैं डाउन एरो प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे टाइमिंग रिकॉर्ड होते जाएगा। और ये टाइमिंग आप जब प्रैक्टिस कर रहे हैं तभी आपको ये लगा देना है, रिहर्सल टाइमिंग इसे बोलते हैं।
ओके, सो ये था स्लाइड शो टैब दोस्तों, मैंने बताने की कोशिश की इसमें। अब हमें जाना है इंसर्ट टैब में दोबारा और यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो कि हमें यहाँ पे सीखनी है, ऑडियो और वीडियो, और साथ में ये सीखना है फोटो एल्बम। ये इंटरेस्टिंग है और ये हमारा आखिरी टॉपिक रहेगा PowerPoint के अंदर। अब हम सीखेंगे फोटो एल्बम कैसे क्रिएट करना, उसके अंदर हम कुछ ऑडियो और वीडियो क्लिप्स कैसे डाल सकते हैं, साथ में उस वीडियो को क्रॉप वगैरह कैसे कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें रहेगी, मज़ेदार चीज़ें ये भी जानने के लिए। वैसे PowerPoint में देखा जाए तो बहुत सारे कंटेंट आते हैं, लेकिन बिगिनर्स लेवल को जो नॉलेज होना चाहिए, एक PowerPoint में आपको बिगिनर्स टू मास्टर बनने के लिए जो नॉलेज होना चाहिए, ये यहाँ पे इस tutorial में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद है आप अभी तक Video देख रहे होंगे और देख रहे होंगे तो आपने लाइक भी ऑलरेडी किया ही होगा। फिलहाल मैं बताऊँ कि अगर मुझे फ़ोटो एल्बम क्रिएट करना है, इस presentation को मैं सेव कर देता हूँ और मैं कंट्रोल डब्ल्यू करके इसे क्लोज करके नया presentation लेता हूँ, नया blank, control N. Photo album में क्लिक करता हूँ, न्यू फोटो एल्बम। सबसे पहले यहाँ पे आ रहा है न्यू फोटो एल्बम और इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। जैसे क्लिक करूँगा एक डायलॉग बॉक्स आ रहा है जिसके अंदर आपको पूछा जा रहा है कि आप कहाँ से फाइल और डिस्क देते, इंसर्ट पिक्चर फॉर्म, यहाँ पे दिखाई दे रहा है इंसर्ट पिक्चर फॉर्म, कहाँ से आप पिक्चर इंसर्ट करना चाहते हो। तो चलिए फाइल और डिस्क पे क्लिक करते हैं। डी ड्राइव में थंबनेल फोल्डर में मेरे पास कुछ पिक्चर्स है जहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं मेरे जो वीडियोज़ है उसके अलग अलग थंबनेल्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से मैं कुछ थंबनेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए ये थंबनेल सभी सेम साइज़ के, लगभग सेम साइज़ के, तो मैं ये आठ थंबनेल यहाँ पे ले रहा हूँ, आठ दस ये जो फोटोज़ है मैं ले रहा हूँ एक साथ सिलेक्ट करके। ऐसा सिलेक्ट करना है, देखिए वाइट पे इसे क्लिक करके ड्रैग करके यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। Look at here, it's very simple to ना selection, select, make selection of this and insert button पे क्लिक करना है। इंसर्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ढेर सारी इमेजेस यहाँ पे एक साथ आपको दिखाई दे रहे हैं, दस के दस इमेजेस आ चुके हैं। अब इसे स्लाइड के ऊपर कैसे प्रेजेंट करना चाहते हैं, फिट टू स्लाइड, यानी कि एक स्लाइड पे एक आएगा। देखो पिक्चर लेआउट दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे, यानी कि ये एक स्लाइड पे एक आ जाएगा। चलिए एक स्लाइड पे एक ही रखते हैं, हम बाद में भी फोटो एल्बम को एडिट कर सकते हैं वैसे, और यहाँ पे थीम भी रख सकते हैं आप। तो फिलहाल इसके लिए थीम की ज़रूरत नहीं क्योंकि एक स्लाइड पे एक पिक्चर आने वाला है। और सभी पिक्चर को आप ब्लैक एंड वाइट भी कर सकते हैं, आप बीच में टेक्स्ट बॉक्स भी ऐड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें नहीं करना है फिलहाल, तो क्रिएट कीजिए बस। देखिए फोटो एल्बम क्रिएट हो गया है, आपको ऑटोमेटिकली हर एक स्लाइड पे एक एक फोटो फुल स्क्रीन में मिल रहा है। चलिए मैं इसे F5 बटन प्रेस करके दिखाता हूँ। F5 बटन प्रेस किया, पहला पिक्चर दिखाई दे रहा है ना, स्लाइड के ऊपर आ रहा है। हर एक एम एस रिपोर्ट में ये ज़रूरी है, मेरे वीडियोज़ के टाइटल से आपको पता है ऑलरेडी, आपने मेरे वीडियोज़ देखे रहेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको आती रहेगी कि एक्सेल में ये सब करते कैसे हैं। कुछ मराठी वीडियोज़ की भी टाइटल है क्योंकि मेरा मराठी भी चैनल है, शायद आपको पता रहेगा। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो पिक्चर्स आ रहे हैं, मुझे क्या करना है, इतने सारे स्लाइड हो गए, मुझे क्या करना है, ये दो या तीन स्लाइड में सारे पिक्चर्स दिखाने हैं।
तो यहाँ पे इंसर्ट में दोबारा जाएंगे तो फोटो एल्बम के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो है edit photo album. Look at here now, edit photo album पे जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे फिट टू स्लाइड की जगह आपको डिसाइड करना है कि आपको एक स्लाइड में कितने पिक्चर चाहिए, four pictures, two pictures, one picture, जितने चाहिए वो। मैं फोर पिक्चर्स लेता हूँ। साथ में रेक्टेंगल बॉक्स कैसा चाहिए उसके ऊपर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। रेक्टेंगल में कंपाउंड फ्रेम चाहिए तो कंपाउंड फ्रेम वाला ले लो, फ्रेम के साथ आएगा। आपको राइट साइड में उसका छोटा सा प्रीव्यू दिखाई दे रहा है। और थीम भी चाहिए आपको तो थीम भी आप रख सकते हैं, कोई डिज़ाइन थीम, ऑफिस थीम ले लिया मैंने यहाँ से। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे थीम आती है, कोई भी एक थीम ले सकते हैं, ऑर्गेनिक लिया तो भी चलेगा। और आप इसे अपडेट करके देखिएगा। अभी अपडेट क्यों, क्योंकि पहले से ये presentation तैयार है, अब ये क्रिएट नहीं अपडेट होगा। अब एक स्लाइड में चार पिक्चर्स आ रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, चार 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 आठ और ये दो ही है, दस ही पिक्चर थे हमारे, इसलिए इस तरह से आ गए। तो यहाँ पे पहले आ रहा है photo album by Satish Dhawale. ये मैंने यहाँ पे नाम नहीं दिया, लेकिन ये जो मेरा माइक्रोसॉफ्ट का लॉगिन यही नेम है तो ऑटोमेटिकली Satish ढवले आ गया। और यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक स्लाइड पे अभी चार फोटोज़ आ रहे हैं, पीछे बैकग्राउंड में थीम भी आ रही है, इंटरेस्टिंग है। एक साथ फोटो एल्बम यहाँ पे हमने बना दिया। तो फोटो एल्बम बनाने के लिए यहाँ पे कोई मेहनत नहीं है ज़्यादा, आपको बस रेडीमेड फ़ोटोज़ के साथ काम करना है। फोटो एल्बम में जाना है, एडिट फोटो एल्बम में जाना है, हमें नया बनाना है तो न्यू कर सकते हैं हम, एक साथ बहुत सारे और भी फोटो एल्बम बना सकते हैं। आपको एक स्लाइड पे कितने पिक्चर्स चाहिए वो आप डिसाइड कर सकते हैं और यहाँ पे अपडेट बटन पे क्लिक करके वो देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है पहली slide, second slide, third slide, right. और इसका डिज़ाइन भी बदलना है तो वैसे आप डिज़ाइन बाद में भी बदल सकते हैं। आपको लगा कि यार वो डिज़ाइन इतना अच्छा नहीं, ये वाला ठीक है, तो सबके लिए वो वाला डिज़ाइन अप्लाई हो जाएगा। सो इंसर्ट में फ़ोटो एल्बम तो हमने बना दिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस फोटो एल्बम के बैकग्राउंड में कोई म्यूज़िक प्ले हो जाए, राइट। तो जैसे मैं एक एक के बाद ये फोटो और एक के बाद ये फोटो भी आ जाए, तो इसके लिए ट्रांजिशंस भी दे सकते हैं हम। ट्रांजिशन देते हैं हम इसके लिए, कोई ये वाला ट्रांजिशन देते हैं, चलिए छोटा सा एक ट्रांजिशन दे दिया, अप्लाई टू ऑल, या फिर यहाँ पे बहुत सारे ट्रांजिशन अलग अलग, ये वाला देखते हैं गैलरी वाला। सो अप्लाई टू ऑल कर देता हूँ और ऑटोमेटिकली एक सेकेंड के बाद एक फ़ोटो आ जाए। यहाँ पे एक ही सेकेंड रख देता हूँ मैं, देखिए एक सेकेंड ऑटोमेटिकली आफ्टर पे चेक है, अप्लाई टू ऑल किया और एक ही गैलरी ट्रांजिशन दिया। अब आप पहले देख लो, साउंड तो दे देंगे हम, यहाँ पे देखो कैसे आएगा ये, एक के बाद एक स्लाइड आती जाएगी, ये दो फोटोज़, चलो नेक्स्ट, चलो एक सेकेंड रुकेगा और नेक्स्ट, ऐसे आते जाएगा। मैं चाहता हूँ कि इसके साथ बैकग्राउंड में म्यूज़िक भी बजे, इसके लिए अलग अलग ट्रांजिशन भी दे सकते हैं आप, मैंने नहीं दिया, मैंने एक ही ट्रांजिशन दिया, आप यहाँ से अलग अलग ट्रांजिशन दे दीजिएगा, मैंने बताया आपको कैसे करना है। इंसर्ट में जाओ, ऑडियो डालो इसके बैकग्राउंड में, एक गाना बजना चाहिए तो गाना डालो, अगर मेरे पास गाना है तो मैं डालूंगा, कोई म्यूजिक है तो म्यूजिक डाल देता हूँ। अभी मैं ऑडियो ऑन माई पीसी में जाऊंगा मैं, यहाँ पे आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, अगर आपने माइक वगैरह कनेक्ट करके रखा है तो आप रिकॉर्ड करके भी कोई presentation बनाना है आपका, आपके वॉइस में तो आप कर सकते हैं। फिलहाल ऑडियो ऑन माई पीसी कर रहा हूँ मैं।
ऑडियो ऑन माई पीसी करने के बाद आपके सामने आ रहा है ये डायलॉग बॉक्स, जिसमें से आप ऑडियो सिलेक्ट कीजिए। अब मेरे पास जो ऑडियो है, चलिए मैं यहाँ पे कुछ ऑडियो देखता हूँ कहाँ पे सॉन्ग है कि नहीं है। यहाँ पे कुछ म्यूज़िक मिल रही है, इसमें से कोई भी एक म्यूज़िक मैं ले रहा हूँ, हैप्पी टू सी यू लिया और मैंने इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट करने के बाद यहाँ पे एक म्यूज़िक का आइकॉन आ जाता है जिसे आप ऊपर रख सकते हैं। इसे कुछ सेटिंग्स करनी है जो आपको ध्यान से देखनी है। यहाँ पे म्यूज़िक का आइकॉन आने के बाद उसे सिलेक्ट रखिए और ऊपर प्ले बैक का एक ऑप्शन आ रहा है, प्ले बैक बटन। और प्ले बैक बटन में होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। आप डायरेक्टली इसे प्ले करके देख सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको इसको प्ले करके सुनाना चाहूँगा। ये देखिए, ये म्यूज़िक है, राइट। प्ले करके सुन सकते हैं। यहाँ पे ऑडियो को ट्रिम भी कर सकते हैं और फेड इन फेड आउट भी कर सकते हैं। फेड इन मतलब आवाज़ शुरुआत में कैसे आना चाहिए, स्लो में स्टार्ट होगा, तो शुरुआत में स्लो में स्टार्ट होगा और फिर एंड में भी स्लो में धीरे धीरे करके वो बंद होता है ना, जैसे स्लो मोशन में जाके बंद होता है आवाज़, तो वैसे। सो आपको फेड इन फेड आउट रखना है तो फेड इन फेड आउट रखिए। यहाँ पे आपके लिए ऑप्शंस है वो। साथ में यहाँ पे आपको रखना है ऑटोमेटिकली कि ये कैसे चालू हो जाए, म्यूजिक कैसे चालू हो जाए, ऑटोमेटिक स्लाइड प्रेजेंटेशन होते समय ऑटोमेटिक चालू हो जाए। और ये प्ले अक्रॉस स्लाइड होना चाहिए, यानी कि स्लाइड चलती रहेगी आगे, एक स्लाइड के लिए देना है कि ये नहीं, एक नहीं तो ऐसा मैंने अगर एफ आई किया ना तो ये प्ले तो होगा लेकिन पहली स्लाइड के लिए प्ले होगा, अक्रॉस स्लाइड प्ले नहीं होगा। पहली स्लाइड के बाद ये जब पहली स्लाइड का ये पूरा गाना खत्म होगा तब नेक्स्ट स्लाइड दिखाई देगी, ऐसा होगा। नहीं, ऐसा नहीं करना है, हमें स्लाइड के बैकग्राउंड में चलना चाहिए, स्लाइड बदलेगी तभी वो म्यूजिक कंटिन्यू आगे चलना चाहिए। प्ले अक्रॉस स्लाइड ये रखो। और अगर आपका गाना पहले ख़त्म होता है और स्लाइड ज़्यादा है तो लूप अनटिल स्टॉप, जब तक हम स्टॉप नहीं करेंगे तब तक ये गाना या जो साउंड है वो रिपीट होते रहेगा। और आपको ये आइकॉन जो है वो नहीं दिखना चाहिए, तो हाइड ड्यूरिंग शो, ये आइकॉन आप क्या करेंगे, हाइड कर देंगे जब आप एफ फाइव बटन प्रेस करके शो करते हैं। तो एफ फाइव सुनिए, वैसे मैंने यहाँ पे आवाज़ कम रखा है, ये बैकग्राउंड म्यूजिक ही हो गया मेरे लिए। ओके, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये अलग-अलग जो स्लाइड्स मैंने बनाई थी उस वो प्ले हो रही थी और उसके बैकग्राउंड में म्यूज़िक आ रहा था, क्योंकि मैंने म्यूज़िक में कुछ सेटिंग की है और कौन सी सेटिंग्स करनी है प्लेबैक में मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे प्ले इन बैकग्राउंड करके भी ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो भी चलेगा, बैकग्राउंड में ये प्ले होते रहेगा, लेकिन प्ले अक्रॉस स्लाइड चाहिए तो ये ज़रूर रखिएगा, इसके बारे में मैंने बताया। इसका वॉल्यूम आपको कितना रखना है, लो हाई वो आपके ऊपर है, यहाँ पे सारे ऑप्शन दिए रहते हैं। तो ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों कि साउंड हम कैसे ऐड कर सकते हैं। अब बारी है वीडियो ऐड करने की, तो चलिए ना देखते हैं ये वीडियो कैसे ऐड करते हैं।
आप भी इंटरेस्टेड हो गए ये जानने के लिए कि यार PowerPoint में भी वीडियो चलता है। इतना नहीं, PowerPoint की फाइल को हम वीडियो में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर, वो इंटरेस्टिंग पार्ट सीखने के लिए बने रहिएगा कि PowerPoint की फाइल को हम वीडियो में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि आपके पास वो मोबाइल में प्ले करनी है तो मोबाइल में PowerPoint नहीं है आपके पास, तो या फिर आपको कभी टीवी में दिखानी है घर पर, तो PowerPoint तो नहीं, तो वीडियो फाइल कैसे करेंगे वो भी देखेंगे। इंसर्ट में फिलहाल वीडियो कैसे इंपोर्ट करना है वो देखिए। वीडियो ऑनलाइन भी इंपोर्ट कर सकते हैं और वीडियो ऑन माई पीसी करते हैं। तो फिलहाल ऑन माई पीसी ले रहा हूँ क्योंकि ऑनलाइन टाइम लगेगा डाउनलोडिंग के लिए, इससे अच्छा मैं वीडियो ऑन माई पीसी ले रहा हूँ। और यहाँ से मेरे पास डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारे वीडियोज़ है, आप यहाँ से ले सकते हैं डॉक्यूमेंट में से, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तो यहाँ पे है एक वीडियो जो मैंने बनाया, खुद पे विश्वास करो, बिलीव इन योरसेल्फ। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, इसे इंसर्ट कर रहा हूँ। इंसर्ट करने के बाद ये वीडियो यहाँ पे आ जाएगा, आपको फुल स्क्रीन में दिख रहा है। आ, इसको फुल स्क्रीन में रखना है या छोटे स्क्रीन में रखना है आपके ऊपर, या छोटा करके ऐसा रख सकते हैं, छोटा करके जहाँ पे भी रखना है। अब ये म्यूज़िक को आपको डिलीट कर देना है थोड़ी देर के लिए, या फिर म्यूज़िक को नहीं रखना है तो आप हटा सकते हैं, उसको डिलीट कर दीजिएगा। डिलीट करने के बाद ये वीडियो कैसे प्ले होगा ये देखिए, वीडियो यहाँ पे मैंने बीच में रखा है, इसके लिए भी प्लेबैक आ रहा है और इसके लिए ढेर सारे ऑप्शंस वैसे ही आ रहे हैं। यहाँ पे भी ट्रिम आ रहा है, मैंने ऑडियो को ट्रिम नहीं करके बताया था, लेकिन वीडियो को ज़रूर ट्रिम करूँ के बताऊँगा। यहाँ पे ट्रिम वीडियो और पूरा वीडियो यहाँ पे लोड होगा। एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आएगा ट्रिम वीडियो का, जिसमें आप इसे ट्रिम कर सकते हैं। करना क्या है कि आपको कितना वीडियो चाहिए, यहाँ पे ये जो वीडियो है मुझे इतना क्रॉप करना है, यहाँ से यहाँ तक लेफ्ट साइड में लेके जाके यहाँ से यहाँ तक क्रॉप करना है। ओके, इतना मुझे क्रॉप करना है, इतना ही वीडियो प्ले करना है। प्ले करके भी आप देख सकते हैं।
जो साइंस को जानता है वो अब्दुल कलाम जी को जानता ही है। तो ये है अपने अपने खेल के पक्के खिलाड़ी। तो आप कब बनोगे?
तो ये एक मैंने बनाया है वीडियो और उसका मैंने इतना ही पार्ट ले लिया है। दिखाई दे रहा है ना, यहाँ से ले यहाँ तक ही प्ले होगा। अगर आपको क्रॉप करना है तो, तो क्रॉप करना है तो आप आसानी से क्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे क्रॉपिंग के लिए भी ऑप्शन दिया, ओके करेंगे तो उतना ही आएगा। फिलहाल मैं कैंसिल कर देता हूँ। लेकिन यहाँ पे फेड इन और फेड आउट देखे, अब देखेंगे तो वो फेड मतलब स्लोली डिस्प्ले आते जाएगा और स्लोली डिस्प्ले आउट होते जाएगा। ओके, तो ये आपको फेड इन और फेड आउट ऑप्शंस देते हैं यहाँ पे, ये भी करके देखिएगा। थोड़ा एक एक सेकंड का फेड इन फेड आउट रखेंगे तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग नज़र आता है। अब करना क्या है कि ये ऑटोमेटिकली प्ले करना है मुझे और साथ ही में ये फुल स्क्रीन पे प्ले करना है। तो यहाँ पे मैंने फुल स्क्रीन नहीं रखा है तो भी डोंट वरी, ये छोटा स्क्रीन रखो, रख दो आप कहीं पे भी। लेकिन आप यहाँ पे प्ले बैक में रखेंगे प्ले फुल स्क्रीन और यहाँ पे फिर से दोबारा प्ले करना है तो उसके लिए loop until stop, rewind after playing ये भी कर सकते हैं। हाइड वाइल नॉट प्लेइंग, जब प्ले नहीं होता तो ये हाइड होना चाहिए। तो अब मैं एफ आई करके दिखाता हूँ, चलिए।
दुनिया में जो क्रिकेट को जानता है वो सचिन को नहीं जानता, ऐसा हो ही।
बिल्कुल ऐसा हो ही नहीं सकता दोस्तों, सचिन को नहीं जानता है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये मैंने स्किप कर दिया है। ये प्रेजेंटेशन अगर आपको देखना है, ये मैंने आ, मेरे क्लासेस में एक सेमिनार लेने के लिए एक लिया था, मेरे स्टूडेंट्स के लिए बनाया था। और ये अगर आपको सुनना है तो या फिर देखना है, इसकी लिंक मैं आपको ज़रूर दूंगा। मैं एफ बी पेज पे इसका वीडियो डाल देता हूँ आपको देखने के लिए। ज़रूर एक बार एफ बी पेज पे मेरे विजिट करके देखिएगा, आपको एफ बी पेज पे ढेर सारे वैसे भी वीडियो मिलने वाले हैं। एफ बी पेज पे मैं कनेक्टेड रहूँगा आपके साथ, तो इसलिए एफ बी पेज डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर विजिट कीजिएगा। और ये जो मोटिवेशनल वीडियो है, थोड़ा सा आपको मोटिवेशन ज़रूर कर देगा, ये आपको वहाँ पे देखने मिलेगा पूरा का पूरा। यहाँ पे फिलहाल मैं आपका टाइम नहीं वेस्ट करूँगा, क्योंकि यहाँ पे आए हैं आप PowerPoint सीखने के लिए और PowerPoint के अंदर की ये वीडियो ऑप्शंस को आपने सीख लिया होगा कि वीडियो कैसे डालते हैं। अब बारी है PowerPoint की कुछ आखिरी ऑप्शंस की, जो कि PowerPoint को एक्सपोर्ट कैसे करना है, PowerPoint की फाइल को सेव कैसे करना है अलग अलग फॉर्मेट में। तो यहाँ पे मैं बताऊँ कि अगर आप सेव बटन प्रेस करते हैं या F12 बटन दबाते हो तो आपको PowerPoint का सेव का स्क्रीन या सेव का विंडो ऐसा आ जाता है। सेव बटन प्रेस करेंगे तो अलग आएगा, F12 बटन प्रेस करेंगे यानी सेव एज ऐसा आएगा। दरअसल PowerPoint की फाइल सेव होगी PowerPoint presentation यानी PPT में सेव होगी, PPT एक्सटेंशन में। मैं इसे डेस्कटॉप पे फोटो एल्बम को सेव कर रहा हूँ। ये देखिए आप, फोटो एल्बम को मैं अलग अलग तरीके से सेव करूँगा। पहले मैं सेव कर रहा हूँ डेस्कटॉप को फोटो एल्बम करके सेव, राइट। इसको मैं एज इट इज़ सेव कर रहा हूँ। मैं इसे अंडू करता हूँ। अंडू क्यों कर रहा हूँ मैं, इसमें मुझे ऑडियो चाहिए, वो ऑडियो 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 ऑडियो, यहाँ पे ऑडियो आ गया और इस वीडियो को मैं डिलीट कर रहा हूँ। ये ऑडियो भी मुझे चाहिए, ऑलरेडी ऑडियो जो था अंडू करके मैंने ले लिया और इसे कंट्रोल एस कर देंगे हम। सेव तो कर दिया मैंने इसे। अगर मैं इसे क्लोज कर दूंगा, डोंट वरी, अभी मैंने सेव किया है तो मैं डायरेक्ट क्लोज कर सकता हूँ और ये फोटो एल्बम ओपन करूँगा मैं। अभी आपको दिखाई दे रहा है ये PowerPoint में फाइल ओपन होगी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि अगर कोई इस पर डबल क्लिक करे तो ये PowerPoint में ओपन ना हो, डायरेक्ट प्रेजेंटेशन शुरू हो जाए। तो इसके लिए मैं करूँगा इसे F12 दोबारा, F12 यानी कि सेव एज, और यहाँ पे मैं क्लिक करके इसे PPS में सेव करूँगा। PowerPoint शो एक ऑप्शन मिलेगा, ये एक नया रहेगा आपके लिए जानने के लिए। ये है PowerPoint शो। इससे होगा क्या, PPS, इसका नाम भी मैं फोटो एल्बम या फोटो एल्बम के आगे मैं कुछ भी दे दूंगा ABC, और यहाँ पे मैं इसे सेव कर देता हूँ। अब अगर मैं इसे क्लोज करता हूँ और मैं इसे रन करता हूँ, यहाँ पे दिखाई दे रहा है फोटो एल्बम ABC, तो ये डायरेक्टली रन होगा। दिखाई दे रहा है। मैंने इसके लिए F5 बटन प्रेस नहीं किया, कुछ नहीं, डायरेक्ट रन होगा। ये PPS फाइल है यानी ये डायरेक्ट रन होगा, और ये PowerPoint फाइल है जिससे हमें F5 बटन प्रेस करना पड़ेगा स्लाइड शो करने के लिए। तो ये छोटी छोटी चीज़ें याद रखो कि PowerPoint के अलग अलग एक्सटेंशन देखिए हम क्या कर सकते हैं।
F N F twelve button में प्रेस कर रहा हूँ। तीसरी चीज़ मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि आप यहाँ पे क्लिक करके इसे एम पी फोर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं या पी डी एफ में चाहिए तो पी डी एफ। PowerPoint की स्लाइड को आप पी डी एफ बनाना चाहते हैं, यहाँ पे पी डी एफ ऑप्शन है, आप पी डी एफ लेके सेव करोगे तो पी डी एफ में बनेगी। M P four M P E G video बनाना है तो इसे एम पी ई जी वीडियो में भी ले सकते हैं। यहाँ पे वीडियो और यहाँ पे सेव, या फिर वीडियो बनाने के लिए वैसे भी आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पे फाइल में जाकर आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट ऑप्शन मिल रहा है, ये नए वर्जन में मिलेगा। क्रिएट वीडियो, क्रिएट वीडियो पुराने वर्जन में अगर आप करो तो एफ ट्वेल्व के अंदर ही एम पी ई जी वो ऑप्शन आप सिलेक्ट कीजिए। और यहाँ पे हर एक स्लाइड का टाइमिंग कितना रहेगा, पाँच सेकेंड दिया है, second span on each slide पाँच सेकेंड। फिलहाल मैं इसे क्रिएट वीडियो कर रहा हूँ और जैसे क्रिएट वीडियो करूँगा वही आ रहा है। देखिए ये जो ऑप्शन आ रहा था ना M P G four video, वही आ रहा है। अब इसे आप डेस्कटॉप पे क्लिक करके इसे सेव कीजिए, फोटो एल्बम। ये फोटो एल्बम नाम का ये जो एक वीडियो है वो रेंडरिंग होना चालू हो जाएगा। उसके लिए थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लेगा, वो आपको दिखाई दे रहा है, वो डिपेंड है आपकी कंप्यूटर में रैम कितनी है, उस वीडियो को कन्वर्ट करने के लिए उतना टाइम लेगा। यहाँ पे कुछ परसेंटेज होते हुए आपको दिखाई दे रहा है। तो आपको ये समझ में आया कि PowerPoint की फाइल को हम वीडियो में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि आप अलग-अलग प्लेयर पे अपने प्ले कर सकते हैं। तो आपने कोई फोटो एल्बम बनाया, कोई शादी का एल्बम बनाया, कोई अलग-अलग फोटो एल्बम बनाया, आपने चाहते हैं कि वो म्यूज़िक के साथ आपने ऐड करके रखा है, वो अभी आपके टीवी पे प्ले हो, तो आप उसे वीडियो में कन्वर्ट करके प्ले कर सकते हैं आसानी से। आप किसी को भेज सकते हैं वीडियो कन्वर्ट करके। आज के बाद जब कभी भी PowerPoint यूज़ करोगे तो उसे अलग नज़रिए से देखना आप जानोगे दोस्तों, क्योंकि इसमें मैंने पूरी चीज़ें एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये वीडियो है, मैं इसे प्ले करूँगा डबल क्लिक करके। गॉट इट। यहाँ पे ये वीडियो प्ले हो रहा है और ये PowerPoint का पीपीएस फाइल है, ये PowerPoint है नॉर्मल फाइल। तो आपको ये समझ में आएगा PowerPoint को सेव कैसे करते हैं अलग-अलग ढंग से। PowerPoint से कुछ इंटरेस्टिंग presentation मुझे हमेशा बनाने की आदत पड़ी है और मैंने ऑलरेडी बनाया है। वो जो PowerPoint का presentation है उसका एक डेमो यहाँ पे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा।
सो दोस्तों, ये तो था लड़की को प्रपोज करने का पुराना तरीका। इस तरीके से शायद ही कोई लड़की मान जाएगी, लेकिन मैं जो तरीका बता रहा हूँ उससे तो उस लड़की को हाँ बोलना ही है, क्योंकि ये PowerPoint के अंदर मैंने बनाया इस तरह का presentation. तो ये एजुकेशनल चैनल है भाई, मैं कोई प्रपोज करने का तरीका नहीं बता रहा हूँ, मैं बस आपके साथ मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये PowerPoint की जो स्लाइड है, ये अगर आप किसी को भेजोगे, ये पीपीएस बना के रखी मैंने, मैं आपको दिखा देता हूँ ये होता कैसे है। तो यहाँ पे एस और नो बटन है, क्वेश्चन दिखाई दे रहा है डू यू लव मी और एस और नो। अगर कोई भी यहाँ पे माउस पॉइंटर नो के ऊपर लेके जाता है तो वो नो के ऊपर क्लिक ही नहीं कर पाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जैसे ही मैं माउस पॉइंटर नो के ऊपर लेके जा रहा हूँ, नो इधर उधर भाग रहा है, मतलब कोई भी नो पे क्लिक नहीं कर पाएगा, उसे येस पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही वो येस पे क्लिक कर रहा है, yes I know you love me, और you want to try again, दोबारा बटन आ रहा है, फिर से उस पर क्लिक करेंगे तो वही स्लाइड पे हम जाएंगे। तो ये PowerPoint के अंदर अमेजिंग प्रोजेक्ट मैंने कैसे बनाया, एक एक्शन सेटिंग है PowerPoint के अंदर। एक्शन सेटिंग जो रोहित शेट्टी की नहीं दोस्तों, एक्शन सेटिंग ये PowerPoint का ऑप्शन है। तो चलिए देखते हैं कौन सी वो एक्शन सेटिंग जिससे हो सकता है आपका काम।
सो, कैसे लगा ये डेमो? ये डेमो मतलब एक PowerPoint का एक इंटरेस्टिंग presentation है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये यस ही क्यों हो रहा है या कोई भी लड़की आपके लिए यस ही क्यों बोलेगी, तो उसके लिए आपको ये presentation का Video देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है दोस्तों, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हमेशा आप सीखते रहे, यही मेरी इच्छा है, मैं आपको सिखाते रहूँ। जब तक है सांस तब तक पढ़ाते रहूँगा। ये मैं ज़्यादा ही कुछ बोल दिया ना, लेकिन ठीक है। आप इस Video को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप अपने एक दोस्त के साथ शेयर करेंगे, वो अपने एक दोस्त के साथ करेगा, वो अपने एक दोस्त के साथ, जितने हो सके उतने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए वैसे। और मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग Video के अंदर। Learn More चैनल पे ढेर सारे और भी वीडियोज़ है, वो भी देखिएगा। मेरा रियल tutorial चैनल भी विजिट कीजिए, मुझे एफबी पेज पे भी फॉलो कीजिए और मैं बाकी सोशल नेटवर्क पे भी अवेलेबल रहने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, यानी इंस्टाग्राम। और जल्दी मैं टिकटॉक पे छोटे छोटे टिप्स आपके लिए लेके आऊँगा। टिकटॉक पे वैसे भी एजुकेशनल के बहुत सारे वीडियोस आ रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना यार हम भी बना दें, हम भी आ जाए टिकटॉक पे। तो आप भी आ जाओ टिकटॉक पे, और टिकटॉक पे मिलेंगे आपको ढेर सारे इंटरेस्टिंग वीडियोज़। दोस्तों आज की Video में बस इतना ही। आप बने रहेंगे हमारे चैनल पे, ऐसे ही लेके आऊँगा आपके लिए ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग लंबा सा डिटेल में एक्सप्लेनेशन वाला Video. तब तक के लिए हमेशा की तरह हमारा चैनल का जो स्लोगन है वो याद रखिएगा, सीखते रहो, सिखाते रहो और मेरे वीडियोस देखते रहो। Bye bye.